करेंगे शुरुआत? ओके, आपका फर्स्ट डे, आप पहले आ चुके हो ना? CSEET में बैठे थे? अच्छा, सीटी में तो एग्जिट में बैठते थे। एकदम हेयर स्टाइल चेंज हो गई वैसे भी नहीं, पहले इतने तो नहीं थे। चेहरा याद है, बाल याद नहीं बाकी। चलिए, और किसका फर्स्ट डे भाई आज? आपका, आपका, आपका और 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 आप लोगों का। <clears throat> क्या बोल रहे हैं? आपका फर्स्ट डे क्या? बधाई हो। तेरा तो है ही, तेरा तो रोज ही रहता है, है कि नहीं? <clears throat> चलिए करेंगे शुरुआत। ओके चलिए भाई, यस साई, व्योमा, अंकित, है ना, किरण, अभी, रिया, आप सभी का भी बहुत बहुत स्वागत है। <clears throat> चलिए भाई करते हैं शुरुआत। तो कल जो आपने पढ़ा था एक बार मैं क्विकली रिकॉल करवाता हूँ और फिर हम आगे चलेंगे, है ना, सुनेगा। <clears throat> तो यहाँ पर हमने गाइस कल जीएसटी स्टार्ट किया था। जीएसटी स्टार्ट करने के पहले हमने कुछ कुछ बेसिक बातें देखी थी कि इंडिया में टैक्स लगाने के पावर्स वगैरह आपको कहाँ से मिलते हैं। तो एक बार वो भी क्विकली रिकॉल करवा देता हूँ। मुझे बताइए कि अगर अपने को इंडिया में टैक्स लगाना है तो टैक्स लगाने का पावर अपने पास होना चाहिए, एंड वो पावर कहाँ से आया है? तो कॉन्स्टिट्यूशन से। तो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नंबर, ये भी आपको लिखना नहीं है, सिर्फ सुनना है क्योंकि आप पहले ही लिख चुके हो। कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नंबर 265। तो 265 क्या कहता है? No tax can be levied और collected saved by the authority of law. तो सिंपल वर्ड्स में उसका मीनिंग था कि अगर आपको इंडिया में किसी भी तरीके का टैक्स लगाना है तो आपको अथॉरिटी चाहिए, आपको पावर चाहिए और आपको उसके लिए लॉ बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो बेसिकली सिंपल वर्ड्स में अगर हमको इंडिया में टैक्स लगाना है तो अपने को लॉ बनाना पड़ेगा। अब लॉ कौन बनाएगा? तो हमने इसके भी पावर्स बांट के रखे। तो पावर्स कहाँ पर बांट के रखे हैं? आर्टिकल नंबर 246 में ये लिखा हुआ है कि लॉ कौन बनाएगा। तो इंडिया में लॉ कौन बनाता है, है ना? तो पार्लियामेंट भी बनाता है एंड स्टेट का लेजिस्लेचर भी बनाता है। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या हो जाता है भाई? पार्लियामेंट एंड स्टेट लेजिस्लेचर दोनों मिलकर क्यों बनाते हैं? मतलब पार्लियामेंट जो लॉ बनाएगा वो ऑल ओवर इंडिया के लिए रहेगा, ठीक है, एंड स्टेट लेजिस्लेचर वाला सिर्फ और सिर्फ वो पर्टिकुलर स्टेट के लिए रहेगा। तो पार्लियामेंट में कौन कौन आता है? जैसे लोकसभा, राज्यसभा, ठीक है, स्टेट लेजिस्लेचर तो विधानसभा, विधान परिषद, ये आपके स्टेट लेजिस्लेचर में आते हैं, करेक्ट है। तो पार्लियामेंट जो लॉ बनाएगा all over India, state legislature जो लॉ बनाएगा वो सिर्फ और सिर्फ स्टेट पर एप्लीकेबल होगा। अब कौन से मुद्दे पर कौन लॉ बनाएगा इसमें झगड़ा नहीं होना चाहिए। तो हमने इसको लिख के रखा है, कहां पर लिख के रखा है? अपने शेड्यूल नंबर 7 में। तो शेड्यूल नंबर 7 में हमने यहाँ पर तीन लिस्ट डाल के रखी है जिसमें हमने लिख के रखा है कि भाई कौन से मुद्दे पर कौन लॉ बनाएगा। तो लिस्ट का नाम है union list, state list and आपका कॉन्करेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट को हम लिस्ट 1 भी कहते हैं, दूसरे को लिस्ट 2 भी कहते हैं, तीसरे को लिस्ट 3 भी कहते हैं, ठीक है। अब यूनियन लिस्ट में जो भी मुद्दा लिखा है उस पर लॉ बनाएगा पार्लियामेंट, स्टेट लिस्ट वाला स्टेट का लेजिस्लेचर एंड कॉन्करेंट में दोनों मिलकर यहाँ पर जो है लॉ बनाते हैं। अब पार्लियामेंट में मतलब यूनियन लिस्ट में अपने काम की जो एंट्री है वो नंबर है 82, जिसमें लिखा हुआ है Tax on income but other than agriculture income, मतलब नॉर्मल इनकम पर टैक्स लगाने का पावर जो है वो पार्लियामेंट के पास है। देन स्टेट लेजिस्लेचर के पास पावर है एंट्री नंबर 46 में टैक्स ऑन एग्रीकल्चरल इनकम पर टैक्स लगाने का पावर तो है, लेकिन क्या इन्होंने इसको यूज किया है? तो आंसर इज नो, है ना। क्या इन्होंने स्टेट्स ने एग्रीकल्चरल इनकम पर टैक्स लगाया है? तो आंसर इज नो। इंडिया की एग्रीकल्चरल इनकम पर टैक्स नहीं लगता है, ठीक है। इंडिया के बाहर से अगर आप एग्रीकल्चरल इनकम कमा रहे हो तो, तो टैक्स देना पड़ेगा। मतलब फॉर एग्जांपल मैंने आपको ब-, कल बताया भी था कि फॉर एग्जांपल समझो कि आपकी पाकिस्तान में एक ज़मीन है, वहां पर आप फार्मिंग कर रहे हो, लेकिन आप इंडिया में रहते हो तो वहां से फार्मिंग का पैसा आ रहा है, ठीक, खेती किसानी कर रहे हो एंड वहां से आप पैसा कमा रहे हो और इंडिया में लेके आते हो, तो क्या टैक्स देना पड़ेगा? तो आंसर इज यस, क्योंकि वो इंडिया के एग्रीकल्चरल इनकम नहीं है। इंडिया के एग्रीकल्चरल इनकम होती तो एग्जेम्प्ट होती है, एग्जेम्प्ट मतलब टैक्स फ्री, ठीक है। इंडिया की अगर एग्रीकल्चरल इनकम होती तो टैक्स फ्री होती, बाहर की होती है तो टैक्सेबल होती है। परफेक्ट है, ओके। कॉन्करेंट लिस्ट में कुछ कुछ जैसे यहाँ पर आपका पार्टनरशिप आ जाता है, आपका एजुकेशन आ जाता है, तो इन सब चीज़ों पर पार्लियामेंट एंड स्टेट लेजिस्लेचर दोनों मिलकर लॉ बना लेते हैं। परफेक्ट, चले हम आगे। <clears throat> ओके, तो ये तो हमने बोला कि भाई ये लोग मिलकर लॉ बनाएंगे। अब जो लॉ बनाने की एक्चुअल प्रोसेसिंग होती है वो एक्चुअल आपका जो मिनिस्ट्री होता है वो लॉ बनाता है। तो हमारे काम का जो मिनिस्ट्री है वो कौन सा है? Ministry of finance. तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का काम रहता है, फाइनेंस में दो काम मेन होते हैं, एक खर्चा करना और दूसरा इनकम लाना। तो दोनों के हमने अलग-अलग डिपार्टमेंट बना के रखे हैं। तो एक का नाम है <clears throat> डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू एंड दूसरे का नाम है डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर। तो रेवेन्यू का काम है सिर्फ और सिर्फ पैसा लेके आना, एक्सपेंडिचर का काम है खर्चा करना, करेक्ट है। अब रेवेन्यू में भी अपने दो हैं, कौन कौन से? दो बोर्ड हैं, तो एक है आपका सीबीडीटी और एक है आपका सीबीआईसी। सीबीडीटी का फुल फॉर्म क्या था? Central board of direct taxes, and CBIC is central board of indirect taxes and customs. ये भी क्लियर है? Okay, perfect. उसके बाद आपने एक और पॉइंट देखा था कि इंडिया का जो ओवरऑल स्ट्रक्चर है वो तीन हिस्सों में डिवाइडेड है, मतलब तीन फंक्शंस हैं। एक अपना होता है लेजिस्लेटिव फंक्शन, <clears throat> दूसरा एग्जीक्यूटिव फंक्शन, तीसरा जुडिशियल फंक्शन, ठीक है। लेजिस्लेटिव फंक्शन का काम क्या है? लॉ बनाना। लेजिस्लेटिव फंक्शन का काम है लॉ बनाना। तो लॉ कौन-कौन बनाता है? तो या तो पार्लियामेंट या तो स्टेट का लेजिस्लेचर। एग्जीक्यूटिव फंक्शन मतलब लॉ को इंप्लीमेंट करवाना, फॉलो करवाना। तो एक बार लॉ बन गया तो फॉलो कौन करवाता है? तो गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट, जो भी सत्ता में है, जो भी जीती हुई है, उनका काम रहता है कि यहाँ पर लॉ फॉलो करवाएंगे। एंड जुडिशियल फंक्शन बोला तो डिस्प्यूट रिजोल्यूशन करना, मतलब कोई भी झगड़ा होता है तो उसको रिजॉल्व करना है। तो ऑल ओवर इंडिया लेवल पर झगड़ा हुआ तो कौन रिजॉल्व करेगा? तो सुप्रीम कोर्ट। स्टेट लेवल पर हाईएस्ट कौन रहता है? तो आपका हाई कोर्ट। तो ये लोग मिलकर झगड़ा रिजॉल्व करेंगे। ये भी डन है पक्का? ओके, तो ये कुछ कुछ आपने बेसिक्स पढ़ा था, टैक्स का मीनिंग पढ़ा था, इनकम का मीनिंग पढ़ा था, वो तो है ना, <coughs> सॉरी, बेसिक बेसिक मुद्दे थे। फिर हमने यहाँ पर देखा था कि अपने यहाँ पर दो टाइप के टैक्सेस होते हैं, एक आपका होता है direct tax, एक आपका होता है इनडायरेक्ट टैक्स। तो उसका दोनों का आपने डिफरेंस बिटवीन लिखा था, ठीक है। तो जो कल आपने डिफरेंस देखा था उसमें मेन जो टेक्निकल वर्ड्स थे वो कौन से थे?
है ना, direct tax indirect tax के जो, यस, एक था आपका बर्डन ऑफ टैक्स एंड दूसरा liability to pay to the government. Himanshu पूछ रहा है सर प्रोविजन और एक्ट में डिफरेंस क्या है? एक्ट मतलब कानून, ठीक है। जस्ट फॉर एग्जांपल जैसे इनकम टैक्स एक्ट, ये पूरा कानून है जिसमें पूरा का पूरा आपको लॉ बताया जाएगा, लेकिन कानून जो लिखा जाता है वो पैराग्राफ्स में लिखा जाता है। जैसे आप भी मुझे बताओ, हो सकता है कोई यहाँ पर जर्नल वगैरह लिखता है क्या, डायरी वगैरह लिखता है क्या? इतनी अच्छी आदतें हैं क्या किसी की कि सोने के पहले जर्नल राइटिंग कर रहे हो? करते हो? क्या बात करते हो, सच में आप लोग भी करते हो? कौन से ज़माने से आए आप लोग, अभी तक जर्नल राइटिंग कर रहे हैं, बताओ, अच्छी बात है। तो देखो जब भी अपन जर्नल लिखते हैं या कुछ भी बुक वगैरह लिखते हैं तो जनरली अपन या तो पॉइंटर्स में लिख देते हैं या फिर अपन पैराग्राफ्स में लिखते हैं, ठीक है। अब हो सकता है कि आपका किसी के साथ झगड़ा हो गया है ना, आप दोनों का नाम क्या है? श्रुति और बानी। बानी कौन है? आप बानी हो, ठीक है। तो समझो कि श्रुति एंड बानी का यहाँ पर झगड़ा हो गया, ठीक है। तो अब श्रुति ने लिखना स्टार्ट किया कि भाई मेरे दिन भर में क्या क्या एक्टिविटीज़ हुई, तो बानी के बारे में बिचिंग कर रही है, है ना, कि जिस लड़के को मैं पसंद करती हूँ वो भी उसी को पसंद कर लेती है, है ना, मैं बात करने जाती हूँ उससे पहले वो उससे कॉफ़ी पूछ लेती है। तो ऐसे बिचिंग करके एक बार उसने लिख दिया। अब उसको आठ महीने बाद वो पढ़ने की इच्छा हो रही है कि मैंने बानी के बारे में क्या लिखा था। तो आठ महीने बाद तो बेचारी पेजेस पलटती रह जाएगी ना। तो इससे बेटर क्या होता कि जो भी पैराग्राफ थे है ना उसको नंबर दे देती है ना, पैराग्राफ नंबर वन बानी की बिचिंग, ठीक है, then moments with him paragraph number two. तो बेसिकली क्या है कि इन पैराग्राफ्स को पहचानने के लिए नंबर देते हैं और इस नंबर को सेक्शन कहते हैं। तो सेक्शन नंबर वन टू थ्री फोर वो पैराग्राफ को नंबरिंग दी जाती है। जैसे गीता में भी श्लोक होते हैं, दोहे होते हैं बाकी अलग अलग जगह पर, तो उनको भी श्लोक नंबर एक है ना, श्लोक नंबर टू, या फिर आपका अध्याय होता है गीता का पहला अध्याय, सेकंड अध्याय। तो जैसे होती है ना चीज़ें, मतलब नंबरिंग देने के लिए अपन उसको सेक्शन कहते हैं। तो लॉ में हम उसको सेक्शन कहते हैं, और अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे तो वहां पर हम उसको आर्टिकल कहते हैं। उतना ही डिफरेंस है, बस उस पैराग्राफ का नाम है, एक जगह सेक्शन एक जगह आर्टिकल। समझ आया? ओके <clears throat> चलिए, तो हमने यहाँ पर देखा कि इंडिया में दो तरीके के टैक्सेस होते हैं, एक आपका होता है direct tax एंड एक आपका होता है इनडायरेक्ट टैक्स। तो direct tax में दो चीजें, burden of tax and liability to pay to the government is on the same person. तो टैक्स का बोझ भी आपके ऊपर आता है एंड सरकार तक पहुंचाने की जिम्मेदारी भी आपकी होती है। कहने का मतलब जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप साल भर में समझो दस लाख कमा रहे हो, इनकम आपकी दस लाख है, सैलरी आपको दस लाख मिल रही है, एंड सपोज आपका यहाँ पर जो टैक्स का रेट है वो थर्टी परसेंट है, तो दस लाख का थर्टी परसेंट इज तीन लाख रुपए। तो तीन लाख रुपए आप सरकार को जमा करवाओगे, दिस इज इनकम टैक्स। इसमें तीन लाख रुपए आपकी जेब से जा रहे हैं, तो बर्डन आपके ऊपर आया एंड सरकार तक पहुंचाने की जिम्मेदारी भी आपकी है, बोझ भी आपकी जेब पर आया एंड सरकार तक पहुंचाने की जिम्मेदारी भी आपकी है। तो burden of tax and liability to pay to the government is on the same person. सरकार तक पहुंचाने की जिम्मेदारी भी सेम पर्सन पर है, तो direct tax. और इनडायरेक्ट टैक्स में दोनों चीजें अलग अलग पर्सन पर होती है। जैसे कल मैंने आपको एग्जांपल दिया था, फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पर एडमिशन लिया समझो एक लाख रुपए देके, और हमने आपसे अठारह हजार का जीएसटी लिया, तो आप यूनिक अकेडमी को एक लाख अठारह हजार दोगे, एक लाख की आपकी फीस हो गई, अठारह हजार का जीएसटी हो गया, तो आपने यूनिक अकेडमी को एक लाख अठारह हजार दिया।
तो 18,000 का जीएसटी आपकी जेब से जा रहा है, तो बर्डन आपके ऊपर आया, एंड सरकार तक पहुंचाने की जिम्मेदारी यूनिक अकेडमी की है। तो liability to pay to the government is on another person. तो बोझ किसी और पर है एंड सरकार तक पहुंचाने की जिम्मेदारी किसी और की है। This is called as your indirect tax. समझ आया? तो direct tax का एग्जाम्पल था आपका income tax and indirect tax का आपका जीएसटी। ये भी परफेक्ट। ओके, चलिए, तो हम यहाँ पर इनडायरेक्ट टैक्सेस पर आए थे, तो हम पढ़ रहे थे कि हमारे पास ना पहले कुछ कुछ पुराने टैक्सेस थे। जीएसटी आने के पहले अपने पास कुछ पुराने टैक्सेस थे। मुझे बताइए कि भाई जीएसटी इंडिया में कब से आया था, है ना? फर्स्ट ऑफ जुलाई 2017। तो GST was rolled out, GST was implemented in India on first of July 2017। Perfect है, ओके। तो जीएसटी आने के पहले भी तो अपने पास अलग अलग पुराने टैक्सेस थे, जैसे आपका वैट। वैट का फुल फॉर्म था वैल्यू एडेड टैक्स। वैट कब लगता था? जब हम करते थे सेल ऑफ गुड्स, और वो भी विद इन स्टेट या other state, with in state. तो अगर आपने विद इन स्टेट गुड्स बेच दिए होते तो अपने को उसके ऊपर वैट लगाना पड़ता था, वैल्यू एडेड टैक्स लगाना पड़ता था। एंड ये वैट का पैसा कौन सी सरकार के पास जाता था? तो ये जाता था स्टेट गवर्नमेंट के पास। मतलब समझो अगर आप for example with in Gujarat काम कर रहे हो, सेलर भी गुजरात का है, बायर भी गुजरात का है, तो जो भी गुड्स बेचे जाते थे पहले वहां पर वैट लगता था क्योंकि विद इन स्टेट था, एंड वो वैट का पैसा गुजरात सरकार के पास चले जाता था। क्लियर है? तो ये पहला वाला। देन सेकंड था आपका सीएसटी। सीएसटी का फुल फॉर्म क्या था? Central sales tax. तो सेंट्रल सेल्स टैक्स का टैक्सेबल इवेंट क्या था? तो सेल ऑफ गुड्स ही था, लेकिन from one state to another, या one state to union territory, या फिर one union territory to another union territory, कुछ भी चलेगा। मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जब आप बेचते थे तो आपके ऊपर आता था सीएसटी, सेंट्रल सेल्स टैक्स। तो फॉर एग्जाम्पल समझो यहाँ पर गुजरात वालों ने बिहार वालों को कुछ गुड्स सेल किए। पुराने टैक्सेस की बात चल रही है कि गुजरात से बिहार अगर कुछ गुड्स सेल होते थे, समझो यहाँ पर 3 लाख के होते थे, तो सीएसटी अज्यूम करो 2% का था, मतलब 6000 का था। तो ये बिहार वाला बंदा गुजरात वाले को पे करता था, ठीक है ना, है ना। तो इसमें ये पैसा जो है कौन सी सरकार के पास जाता था, सेंट्रल या स्टेट? ये जो पैसा 6000 रुपये आया, ये सेंट्रल या स्टेट? तो स्टेट गवर्नमेंट के पास जाता था। कौन से वाले स्टेट के पास? सेलिंग या बाइंग? सेलिंग स्टेट, जो आपका ओरिजिन स्टेट होता है, जहां से गुड्स बेचे गए हैं, जो प्रोड्यूसिंग स्टेट है, उस स्टेट को पैसा मिलता था सीएसटी में। अब ऐसा नहीं है, जीएसटी में उल्टा है। जीएसटी में जो स्टेट कंज्यूम करता है उस स्टेट के पास पैसा जाता है, ठीक है, डेस्टिनेशन प्रिंसिपल पर बेस्ड है, इसलिए। क्लियर हुआ क्या, है ना। तो ये जो आपका सीएसटी था, सेंट्रल सेल्स टैक्स था, ये टैक्स लगाता कौन था?
लगाता था पार्लियामेंट, क्योंकि मल्टीपल स्टेट्स इन्वॉल्व थे ना, तो टैक्स लॉ बनाने का काम पार्लियामेंट ने किया, लेकिन इसका जो पैसा कलेक्ट होगा वो जाता था स्टेट गवर्नमेंट के पास, और वो भी कौन सा वाला, तो जो भी आपका सेलिंग स्टेट रहेगा उसके पास पैसा जाता था सीएसटी का। ये भी परफेक्ट है। ओके, देन नेक्स्ट वाला आपका यहाँ पर जो टैक्स था वो था समझो एक्साइज ड्यूटी। तो एक्साइज ड्यूटी का काम क्या था, मतलब कब आता था, तो जब हम करते थे मैन्युफैक्चरिंग ऑफ गुड्स, और वो भी इन इंडिया, और ये किसके पास पैसा जाता है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है, हाँ ना। ये वाला पैसा जो किसके पास जाता है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है। तो एक्साइज भी दो टाइप का होता है, सेंटर भी होता है, स्टेट भी होता है, लेकिन मेजर जो फॉलो होता था वो सेंट्रल गवर्नमेंट वाला होता था। ये भी परफेक्ट है। ओके, अब <clears throat> फोर्थ वाला पॉइंट था आपका यहाँ पर टैक्स था आपका सर्विस टैक्स। तो सर्विस टैक्स कब आता था, प्रोवाइडिंग ऑफ सर्विसेज। तो जब हम सर्विस प्रोवाइड करते थे तब सर्विस टैक्स आता था, ठीक है। और ये पैसा किसके पास जाता था, तो ये भी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता था। तो मुझे बताइए कि इंडिया में अगर सर्विसेज देते थे तो क्या सर्विस टैक्स आता था? इंडिया में, पहले की मैं बात कर रहा हूँ, अगर इंडिया में सर्विसेज देते थे तो क्या सर्विस टैक्स आता था? यस। अगर सर्विसेज का इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता तो, अगर सर्विसेज का इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता था तो वहां पर सर्विस टैक्स या customs? Customs is only for goods. कल भी आपने डिस्कस किया था, कस्टम्स एक्ट जो होता है, कस्टम्स की ड्यूटी सिर्फ और सिर्फ गुड्स पर आती है, कस्टम्स कभी भी आपके सर्विसेज पर नहीं आता है, ना पहले था ना अब है, ठीक है। तो सर्विसेज पर पहले सर्विस टैक्स था और अब जीएसटी है। और इंपोर्ट एक्सपोर्ट गुड्स का जो है पहले भी कस्टम्स था, अभी भी कस्टम्स है। तो customs act is made only and only for goods. तो आप चाहे तो इसको लिख भी लो, आपने यहाँ पर ना कस्टम्स ड्यूटी का लिखा नहीं था, चलो आगे आ जाएगा, नहीं तो लिख लो नोट में, आपने जो लिखा था ना कल, customs, customs act is only applicable, आपने जहां पर भी ओल्ड टैक्सेस लिखे थे ना उसके साइड में नीचे कहीं पर भी नोट डाल के लिख लो, customs act is applicable only on the goods, customs act is applicable only on the goods and not on services. तो ये सिर्फ और सिर्फ गुड्स के ऊपर ही एप्लीकेबल होता है, ठीक है। रूमी ओपी क्लियर हो गया, चलिए यहां तक डन था, है ना। ओके, तो यहां पर देखिए ये आपके हुए ओल्ड वाले टैक्सेस। अब इसको हटा के हमने यहाँ पर जीएसटी लाया था, और वो हमने कब लाया था, फर्स्ट ऑफ जुलाई 2017 से। तो जीएसटी का फुल फॉर्म आपने बताया था, गुड्स एंड सर्विस टैक्स या सर्विसेज टैक्स, तो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स इसका फुल फॉर्म था, ये भी क्लियर है। फिर आपने यहाँ पर जो है जीएसटी का मीनिंग भी लिखा था, तो मीनिंग लिखा था आर्टिकल नंबर 366 12A, है ना, 366 12A जो आर्टिकल नंबर था इसमें जीएसटी की डेफिनेशन दी गई थी, ये भी परफेक्ट है। ओके, और जीएसटी की डेफिनेशन क्या थी?
So GST means any kind of tax on supply of goods or services or both except any tax on supply of alcoholic liquor for human consumption. तो ये कल आपने डेफिनेशन देखी। ओके, अब यहाँ पर सिमरन का एक डाउट आया है, कस्टम सर किसको मिलता है, स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट? आपको क्या लगता है? सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट इसलिए क्योंकि इंपोर्ट एक्सपोर्ट इन्वॉल्व रहता है ना, तो हम हर एक स्टेट को कहाँ बीच में इन्वॉल्व करें, तो इसलिए हमने कस्टम्स का जो अमाउंट दिया वो सारा का सारा सेंट्रल गवर्नमेंट को दिया है। ठीक है, डन, समझ आया ना? ओके, तो यहाँ पर देखिए आपने डेफिनेशन तो कल लिखी थी इसकी, तो मैं वापस से नहीं लिख रहा हूँ। आपने लिखा था GST is any kind of tax on supply of goods और सर्विसेज और both except any tax on supply of alcoholic liquor for human consumption. तो दो तीन बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, what is the taxable event of GST? Supply. तो what is the taxable event of GST? Supply. जैसे वैट का अलग था, sale of goods within state था, सीएसटी का sale of goods to another state था, सर्विसेज का सर्विस टैक्स का प्रोवाइडिंग ऑफ सर्विस था, एक्साइज का एक्साइज का manufacturing of goods in India था, करेक्ट है ना? तो यहां पर आपका इसका मुद्दा, <clears throat> इसका मुद्दा मतलब कौन सा वाला है ना, जीएसटी का। तो जीएसटी का टैक्सेबल इवेंट एक ही होता है, कौन सा? सप्लाई। मतलब सप्लाई होगा तो जीएसटी आएगा, अदरवाइज नहीं। एंड सप्लाई भी किसका होना चाहिए, या तो <clears throat> गुड्स का या तो सर्विसेज का या दोनों का चलेगा, लेकिन दारू पर जीएसटी नहीं आता है। एकदम क्लियर है ना? ओके, मैं आपको एक आध दो जो है पास्ट एग्जाम क्वेश्चन लगे यहाँ दिखाई देता हूँ, सॉरी है ना। अभी आप नोट्स कोई प्रिंट नहीं करेंगे, मैं आपको बताऊंगा दो तीन दिन में, तो उसके बाद आप प्रिंट करवा लेना, ठीक है। मोस्टली वीकेंड पर मैं अपडेट कर दूंगा, उसके बाद आप प्रिंट करवा लेना। Just a minute, let me show you, थोड़े आपको पास्ट एग्जाम क्वेश्चन में दिखा देता हूँ। तो जीएसटी पहली पहली बार सिलेबस में पूछा गया था दिसंबर 17 में, एग्जीक्यूटिव में सबसे पहले दिसंबर 17 में पूछा गया था, और तब से लेकर आज तक जो भी क्वेश्चंस हैं सारे के सारे अपने पास हैं। मैंने मेजॉरिटी वगैरह तो ये आपके चैप्टर नंबर 1 के हैं, है ना। देन एक मिनट रुकिएगा, क्या पूछ रहे हैं? यस, आदर्श प्रधान, 2 मिनट रुक जाओ, वो आपको क्लियर हो जाएगा, है ना। आदर्श प्रधान 2 मिनट में आपको क्लियर हो जाएगा, चिंता मत करो। तो ये आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, देखो ये सारे के सारे जो हैं आपके पास्ट एग्जाम के क्वेश्चंस हैं एंड काफ़ी ईजी ईजी आते हैं। मतलब जनरली अभी तक जो जीएसटी आया है वो काफ़ी ईजी आया है, इनकम टैक्स थोड़ा सा ये टफ बनाते हैं, बट ठीक है, मैनेजेबल है। मतलब 70-80 तो आराम से मैनेजेबल है अगर आप डेली बेसिस पर पढ़ रहे हो तो। कहीं पर मिस किया तो ही समस्या जाती है, अदरवाइज नहीं।
हाँ, चलिए दूसरे पीडीएफ में होगा, नहीं तो ये वाले क्वेश्चंस आपके पास एग्जाम के हैं। एनीवेज, तो यहाँ पर आप अपने को समझना पड़ेगा सप्लाई का मीनिंग क्या होता है, गुड्स का मीनिंग क्या होता है, सर्विसेज का मीनिंग क्या होता है, बोथ का तो अलग से कोई डेफिनेशन नहीं है, and alcoholic liquor for human consumption. तो ये सब जो अपने को मीनिंग समझनी है, सबसे पहले काम की चीज़ समझ लेते हैं अपने, और वो क्या है, नहीं, alcoholic liquor for human consumption. तो सबसे पहले अपन समझ लेते हैं alcoholic liquor for human consumption का मतलब, क्योंकि सरकार ने क्या बोला है कि alcoholic liquor for human consumption पर जीएसटी नहीं आएगा, सही है। अब इसका मीनिंग क्या होता है मुझे बताइए। अनीश कुमार पूछ रहे हैं ऑनलाइन फीस कितना है। अब देखो बहुत सारे ऑफर चल रहे थे, वैसे तो बीस हज़ार प्लस जीएसटी था, फिर जोड़ी डिस्काउंट आपको मिल रहा था, है ना, कपल बना के आओगे तो ज़रूरी नहीं कि लड़का लड़की चाहिए, लड़का लड़का भी चल जाएगा, आपकी इच्छा जैसे हो, तो कुछ तो डिस्काउंट था, तो ऑफिस में बात कर लेना, ठीक है अनीश कुमार। अच्छा बताइए, what do mean by alcoholic liquor for human consumption? दारू, ठीक है, तो दारू पर जीएसटी नहीं है। आप वापस क्यों बैठ रहे हो?
सर ये नहीं फ्रेंड है तो
अच्छा इंट्रो करवा रहे हो पूरे एक चैप्टर, मतलब एक लेक्चर बैठ के, ऐसा आपका भी लर्न हो जाएगा।
मेरा भी लर्न होगा।
अच्छा ठीक है, तो मुझे बताओ कि alcoholic liquor for human consumption मतलब दारू, सही है। तो अब दारू के भी मल्टीपल यूज होते हैं, है ना। एक तो दारू पीने में काम में आती है, सीधी बात है। सेकंड, आपको लग रहा है कि भाई पुणे का पानी थोड़ा जम नहीं रहा है, है ना, हो सकता है आपको ऐसा लगे कि पुणे का जो पानी थोड़ा सा जम नहीं रहा है तो पीना नहीं है, है ना, तो पानी जम नहीं रहा है तो क्या हेयर फॉल ज़्यादा हो जाता है, कई बच्चों को हेयर फॉल हो जाता है यहाँ पर। तो बच्चे सोच रहे हैं कि बालों को जो है थोड़ा बचा के रखेंगे और सिल्की सिल्की बनाएँगे, तो बालों में बियर लगा रहे हैं, ठीक है। बियर शैम्पू आता है, सुना होगा आपने, तो बियर शैम्पू क्यों आता है? इसी वजह से आता है, आपके बाल सिल्की हो जाते हैं। कभी ट्राई किया क्या आपने? नहीं, मैं पहले किया करता था ट्राई, है ना, तीन चार साल पहले, सिर्फ बालों पे लगाता था, है ना, छोटी बॉटल लेके आता था, बालों पे लगाता था, फिर रख देता था साइड में, ठीक है। तो अगर आप समझो ये बियर वगैरह लेके आ रहे हो बालों पे लगाने के लिए, तो क्या फिर भी वो alcoholic liquor for human consumption है? अच्छा, दारू पीना इज ह्यूमन कंजम्पशन, वो तो कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई डाउट भी नहीं है, है ना। आपने दारू लाई सिर्फ और सिर्फ बाल धोने के लिए, तो क्या वो भी ह्यूमन कंजम्पशन है? क्या बोल रहे हैं? एनी यूज इज कंजम्पशन। चलो ठीक है, आपने बहुत नशे किए होंगे कोविड के टाइम पर सैनिटाइजर से, है ना, तो सैनिटाइजर में भी अल्कोहल होता है, है ना, तो क्या सैनिटाइजर भी alcoholic liquor for human consumption है क्या?
चलो आप डिओड्रेंट यूज करते हो, डिओड्रेंट में भी अल्कोहल होता है, है ना? क्या वो भी ह्यूमन कंजम्पशन में आता है? नहीं, क्वांटिटी कम रहती, क्वांटिटी से मतलब नहीं है, यहाँ थोड़ी बोला है कि क्वांटिटी दस बीस परसेंट चाहिए, ठीक है, डन। तो मतलब वो भी ह्यूमन कंजम्पशन में आता है क्या? After shave gel, after shave lotion होता है, है ना? तो जो जो शेव करवाते होंगे उनको पता होगा, है ना, बाकी को तो अभी टाइम है। तो जब आप सैलून वगैरह में जाते हो तो बाद में आपको आफ्टर शेव लोशन या जेल लगाते हैं, जिससे थोड़ा सा जलता है चेहरा, है ना, हल्का हल्का। तो वो क्यों जलता है? क्योंकि उसमें भी अल्कोहल होता है। जैसे आपने कभी डिओड्रेंट में आग लगाई है क्या? कभी ट्राई किया क्या? क्या ना, हाँ, तो ये सब हरकतें की हैं क्यों? तो डिओड्रेंट में भी आपका अल्कोहल होता है। <clears throat> अब मुझे बताओ कि आप जो कफ सिरप पीते हो, कफ सिरप पिया आपने कभी? क्या उसमें भी अल्कोहल होता है? सबने पिया हो कफ सिरप? तो मतलब आपने दारू पिया ना, सब बेवड़े हो आप। क्या? Alcoholic liquor for human consumption, alcoholic liquor तो दारू हो गई। अब सवाल उठता है what do mean by for human consumption, है ना? ह्यूमन कंजम्पशन मतलब सिर्फ खाना पीना होता है या यूज करना भी होता है? यूज करना भी होता है। मतलब अगर आप एक साबुन लेके आ रहे हो और साबुन से नहा रहे हो तो क्या वो उसका ह्यूमन कंजम्पशन हो रहा है? है ना, साबुन खाना होगा तो ह्यूमन कंजम्पशन होगा, ऐसा नहीं है ना, है ना? नहीं, मतलब यूज भी किया तो भी आपका ह्यूमन कंजम्पशन आएगा। परफेक्ट। तो <clears throat> हमने क्या बोला है कि alcoholic liquor for human consumption पर जीएसटी है। अब अल्कोहल मल्टीपल चीज़ों पर होता है। अब जैसे फॉर एग्जांपल, है ना, फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल आपका नाम क्या है? वे, वेदांग, V E D A N G, है ना। तो वेदांग जो है, वेदांग को ना एक विस्की बड़ी पसंद है, है ना। विस्की कुछ इस टाइप की दिखती है, है ना। हाँ, मैं नॉलेज रखता हूँ यार, नॉलेज इज पावर, ठीक है। तो ऐसी बॉटल होती है और इस विस्की का नाम है एंटिक्विटी ब्लू, है ना। थोड़ी सी टेढ़ी बॉटल बन गई है, ठीक है, है ना, एंटिक्विटी ब्लू। तो ऐसी नीचे से तो ऐसी रहेगी ना यार, है ना। <clears throat> तो ये क्या है, एंटिक्विटी ब्लू, ठीक है। तो एंटिक्विटी ब्लू एक विस्की है जिसमें समझो अल्कोहल रहता है करीब करीब पंद्रह परसेंट, तो अल्कोहल का परसेंटेज रहता है यहाँ पर पंद्रह परसेंट। उसके बाद एक कफ सिरप भी आती थी, अभी तो क्या बच्चे नशे करते थे तो उसको बंद कर दिया उन्होंने, है ना, और उसका नाम था कोरेक्स। आती है क्या? तो अल्कोहल कम कर दिया होगा फिर। तो पहले जो आपका ये कोरेक्स आती थी, ये आपकी कफ सिरप है, और इसमें अल्कोहल परसेंटेज कितना होता था पता है आपको? पहले इस पर अल्कोहल परसेंटेज होता था करीब करीब सिक्सटी परसेंट, ठीक है।
तो समझ रहे हो ना? <laughs> तो मुद्दा क्या है, दारू लेके आए तो उसमें सिर्फ कितना बैठ रहा है, पंद्रह परसेंट। बियर में बैठता है पाँच छः परसेंट, वाइन में बैठता है बारह तेरह परसेंट, थोड़ी विस्की आपने अच्छी ले ली तो फोर्टी फोर्टी थ्री परसेंट। लेकिन ये सब क्या चीज़ें महंगी होती है, है ना, इसलिए लोग क्या करते हैं, गोवा से लीगली इंपोर्ट कर करके लाते हैं, मतलब है ना, गाड़ी में भर भर के लाते हैं। अलाउड नहीं है, है ना, अलाउड नहीं है, पर ऐसा होता है, मैं आपको नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। एंड दूसरा क्या हो गया आपका, कफ सिरप हो गया। एंड कफ सिरप के लिए कितना परसेंटेज आ गया, सिक्सटी परसेंट। तो अगर किसी को नशे करने होंगे <clears throat> तो सबसे ईजी तरीका क्या होता है, कफ सिरप। क्योंकि अगर सपोज आप घर में हो एंड आप घर वाले भी आपके यहीं पर रहते हैं और आपको कभी मूड हो गया कि बाहर जाएंगे नहीं क्योंकि पब क्लब में बहुत महंगा मिलता है, जो हम घर में चीज़ ला सकते हैं चार सौ में, वही वहाँ पर सोलह सौ दो हज़ार में अपने को जो है पीना पड़ेगा। तो आपने ऐसा सोचा कि घर पर लेके आएंगे, तो आप गए वाइन शॉप में। कभी वाइन शॉप गए हो आप? गए हो, है ना, खुद की तो नहीं है, है ना? तो आप कभी वाइन शॉप गए और आपको अगर घर में ही पीना है तो उसमें लिए थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि हो सकता है कि अगर आप छोटे शहर में रहते हो तो वाइन शॉप आपके घर वालों को पहचानता है, क्योंकि जिस वाइन शॉप में आप जाते हो आपके चाचा भी हो सकता है उधर ही जाते हो, तो वाइन शॉप वाला बता देगा, देखो भाई तुम्हारे घर का आया था लड़का या लड़की आई थी, देखो दारू की बॉटल लेके गई है। तो एक तरीका क्या होता है जाने का, हेलमेट वेलमेट पहन के जाने का, रुमाल बांध के जाने का, उनसे बॉटल लेने का, लेकिन वो भी घर में लेके जा नहीं सकते, ठीक है, तो सेक लेके जाने का, ठीक है, लेकिन उसमें भी बॉटल बजनी नहीं चाहिए, है ना, घर में गए और बॉटल बज रही है तो दिक्कत हो जाएगी ना, ठीक है। तो उसमें जो नोटबुक्स वगैरह आसपास रख के और ब्लैक पॉलीथिन में वगैरह में लेके आप घर में जा रहे हो। अब घर में चलो आप रूम में पहुंच भी गए, उसके बाद अगर आपके पीने की इच्छा है भी तो भी आप घर के ग्लास नहीं उठा सकते क्योंकि उसमें स्मेल रह जाएगी, है ना, और उसको फेंक भी नहीं सकते अगर स्टील का रहा या कांच का रहा, तो साथ में अपने को डिस्पोजल ग्लासेस भी लाने पड़ते हैं, है ना। फिर आप घर में जो पैक बनाओगे और उसको कहीं ना कहीं कैसे ना कैसे डिस्पोज कर दोगे, लेकिन इसमें है बड़ी तकलीफ वाली बात, है ना, घर से छुप छुप पे करना पड़ रहा है। इससे बेटर क्या है, कफ सिरप। मेडिकल, किसी मेडिकल शॉप में जाओ, कोई कोई आपकी एज नहीं देखेगा, कोरेक्स लेके आओ, घर वालों के सामने बैठ के, है ना, कोरेक्स खोली, दो ढक्कन डाले एक ग्लास में, है ना, कफ सिरप के ऊपर भी पानी पिया जाता है, दारू में भी पानी मिलाया जाता है, तो सेम है ना, बनाने की विधि एकदम सेम है। दो ढक्कन बॉटल डालने के, है ना, दो चार ढक्कन और पानी डालने का, और घर वालों को दिखा दिखा के पीने का, है ना, और उनको भी आप ऑफर कर सकते हो, उनके सामने बैठ के भी जो आप पी सकते हो, पता चला पूरा पूरी फैमिली जो है बिना मतलब के जो है कफ सिरप पी रहा है। तो अपन यहाँ पर जीएसटी पढ़ रहे हैं, है ना, मैं आपको बता दूं अपन यहाँ पर जीएसटी पढ़ रहे हैं क्योंकि सवाल ये है कि दोनों से नशा हो रहा है, लेकिन क्या दोनों पर जीएसटी आएगा या नहीं? <clears throat> आप कुछ तो बोल रहे थे। नहीं, ये सब क्या मेरे दोस्त मित्र बंधु बताते रहते हैं मुझे, है ना। और अभी मोदी सर की शादी में गए थे ना, तो सर तो हम ही कर रहे थे, हम तो ये चखने वाले इंसान, आधा आधा चखना में ऐसे ही खत्म कर देते हैं, है ना। चलो <clears throat> तो यहाँ पर मुद्दे पर आते हैं। तो मुझे बताओ, ये दो टाइप की चीज़ें हैं, दोनों में नशा है, तो क्या दोनों पर जीएसटी आता है? दोनों alcoholic liquor for human consumption है, दोनों alcoholic liquor for human consumption है, ठीक है। आप दारू भी कंज्यूम कर रहे हो और कफ सिरप भी कंज्यूम कर रहे हो, तो क्या दोनों पर जीएसटी आएगा?
तो हमने जीएसटी के डेफिनेशन में क्या लिखा है कि it is applicable on goods and services वगैरह वगैरह, except any tax on supply of alcoholic liquor for human consumption. मतलब alcoholic liquor for human consumption पर जीएसटी नहीं है, तो मतलब सिर्फ ना दारू पर नहीं है। उन्होंने किसको बाहर किया है? सिर्फ दारू जो पी जाती है उसको बाहर किया है। जो आपके कफ सिरप वगैरह हैं इस पर जीएसटी आता है, यस, है ना, मेडिसिन पर जीएसटी आता है, मेडिसिन पर जीएसटी आता है, तो ये कफ सिरप पर जीएसटी आएगा। फिर जो अपन यहाँ पर बात कर रहे थे डिओड्रेंट्स की, उस पर भी जीएसटी आता है। फिर हम बात कर रहे थे आपके, है ना, सैनिटाइजर वगैरह की, उस पर भी आएगा। ये बियर शैम्पू वगैरह जो था, है ना, इस पर भी आएगा। मतलब बाकी हर चीज़ पर जीएसटी आता है, सिर्फ और सिर्फ किस पर नहीं आता है? सिर्फ और सिर्फ दारू पर, लिकर पर नहीं आता है जो पीने के लिए यूज होती है। ये परफेक्ट है, इतना क्लियर हुआ? ओके। <clears throat> तो मुझे बताइए कि अगर हमने ये विस्की, वाइन, रम वगैरह इन पर अगर जीएसटी नहीं लगाया तो मतलब क्या ये टैक्स फ्री हो गए? तो क्या ये टैक्स फ्री हो गए? नहीं, है ना। सरकार को एक बहुत बड़ा मेजर रेवेन्यू दारू से आता है। सरकार का एक मेजर चंक, अब जहां जहां पर जैसे गुजरात वगैरह में दारू बैन है वहां की तो बात ही नहीं है, है ना, वहां पर भी जो है थोड़ा इलीगल करके बेचते हैं, ब्लैक में बेचते हैं, है ना। अदरवाइज जहां जहां पर दारू बिकती है तो जो <clears throat> टैक्स जनरेट होता है तो 30 से 40% पैसा जो सरकार कमाती है वो दारू से कमाती है। तो भाई दारू पर टैक्स कम कर देंगे तो सरकार को दिक्कत हो जाएगी ना। तो दारू टैक्स फ्री नहीं है, बिकॉज दारू is one of the sin goods, liquor is one of the sin goods. Sin goods मतलब पापी माल, ठीक है। सिन गुड्स क्या है? तो पापी माल है भाई, इसको हम टैक्स फ्री नहीं कर सकते। तो हमने दारू पर जीएसटी तो नहीं लगाया है, पर क्या लगाया है? तो इस पर अभी भी देखो ओल्ड टैक्सेस लगते हैं, दारू पर अभी भी ओल्ड टैक्सेस लगते हैं। तो ओल्ड टैक्सेस पूरी तरीके से नहीं हटे, कुछ कुछ प्रोडक्ट्स अभी भी हैं, जैसे पेट्रोल है, डीजल है, नेचुरल गैस है, एविएशन टर्बाइन फ्यूल है, है ना, एंड उसके अलावा दारू है जिस पर अभी भी पुराने टैक्सेस हैं। तो दारू पर कौन कौन से टैक्सेस लगते हैं? जैसे ही दारू मैन्युफैक्चर होती है, जैसे ही दारू मैन्युफैक्चर हुई तो एक्साइज का टैक्स आता है, लेकिन स्टेट एक्साइज आता है, सेंट्रल एक्साइज नहीं आता है। दारू पर स्टेट एक्साइज ड्यूटी आती है, एंड जब इसको आपने बाद में सेल किया तो इसके ऊपर वैट एंड सीएसटी आता है, इसके ऊपर जो है वैट एंड सीएसटी आता है, ठीक है। सो दारू is one of the product जिस पर अभी भी जो है पुराने टैक्सेस लगते हैं। तो दारू जैसी मैन्युफैक्चर हुई तो स्टेट का एक्साइज आता है, स्टेट गवर्नमेंट का, एंड जब भी इसको बेचा जाता है तो उस पर वैट एंड सीएसटी आता है। क्लियर है? तो इसको तो एक बार के लिए आप लिख लो, हेडिंग डालना alcoholic liquor for human consumption, bottle वॉटल आपकी इच्छा हो तो बना लेना, है ना, और उसमें लिखना नीचे Alcoholic liquor for consumption, इस पर नो जीएसटी। लेकिन बाकी जो चीज़ें हैं जो मैंने साइड में लिख के रखी हैं, जैसे आपका डिओड्रेंट, सैनिटाइजर, बियर शैम्पू वगैरह वगैरह, है ना, इन सब पर जीएसटी आता है। या फिर आपकी इवन जो मेडिसिन हो गई, इस पर भी जीएसटी आता है। क्या बोल रहे हैं, संडे को भी क्लास होती है क्या? अभी आराम करो, ये महीना, अगले महीने से देखेंगे। क्या बोला था रूमी, ये सब फिश पी के सोचते हैं भाई नशा हो गया। ब्रीजर पीते हैं, ब्रीजर सुना आपने ब्रीजर? सलोनी तो कह रहे मेरे दादाजी हंस रहे हैं, बोल रहे हैं ये पढ़ते हैं तुम्हें CS में पूरा नॉलेज दिया जाता है। बोलना मतलब हम बन के आए हैं बच्चे, लेकिन मेजर बन के जाएंगे बोलना, मतलब शादी करने लायक हो जाएंगे चार पाँच महीने के बाद तक। देखिए मेरे लेक्चर्स में तो भी आपको ईयरफोन्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बाकी लेक्चर्स में पड़ेगी, लेकिन पहले मैं आपको बता रहा हूँ, फिर मैं बोलना क्या बाकी में खतरनाक ज़रूरत पड़ेगी। CSEET में मुझे पता नहीं यूज़ करते थे कि नहीं आप ईयरफोन्स घर पे करना पड़ता ना, करना पड़ता ना, हाँ तो अभी भी करनी पड़ेगी, मैंडेटरी। वो हमको टर्म्स एंड कंडीशंस में डाल देना चाहिए जब एडमिशन होता है ना, कि आपके पास एक अच्छा ईयरफोन होना चाहिए, है ना, एग्जीक्यूटिव में, मोहित सर के लेक्चर में। चलिए क्लियर है। सिमरन, कस्टम्स ड्यूटी किससे मिलती है? सिमरन जी सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलती है, हमने डिस्कस किया। हाँ जी, आदर्श नहीं, आदर्श नहीं है, बताता हूँ। लिखा क्या आपने ये? परफेक्ट है ना, ओके। चलिए अब आपका नाम क्या है? सेकंड लास्ट में जो बैठे हैं, आपका नाम क्या है? स्वप्निल, है ना। देखो स्वप्निल ने कॉन्सेप्ट पढ़ा और स्वप्निल को ये पता है कि भाई दारू पर जीएसटी नहीं आता है, इस पर कोई डाउट नहीं ना, ठीक है। तो स्वप्निल किसी पब में गया दोस्तों के साथ, है ना, और दारू मंगाई। तो मंगाते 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 तीन चार पाँच हज़ार का बिल बन गया, तो फुल भंड हो गया लड़का, ठीक है। लेकिन उसको फिर भी प्रिंसिपली कॉन्सेप्चुअली एक बात याद है कि जब बिल आएगा उसमें जीएसटी नहीं होना चाहिए, सही बात है। तो यहाँ पर जब दो तीन घंटे चार घंटे बीत गए और यहाँ पर बिल आया पाँच हज़ार रुपये का, तो स्वप्निल को कुछ याद नहीं था कितनी बियर मंगाई कितनी नहीं मंगाई, लेकिन एक बात याद थी कि भाई जीएसटी बिल में नहीं दिखना चाहिए। तो स्वप्निल ने जब बिल मंगाया तो फिर भी उसको जीएसटी दिख रहा है। आप पब में गए, है ना, वगैरह वगैरह में गए, एंड फिर भी आपको जीएसटी दिख रहा है, ऐसे कैसे पॉसिबल होता? क्योंकि वो सर्विस है। <clears throat> देखो दारू आप खुद पियो या आपको कोई हाथों से पिलाए, दारू ही बिक रही है, है ना। तो दारू पर तो जीएसटी नहीं आएगा, ये तो फॉर श्योर है, है ना, कि दारू पर तो जीएसटी नहीं आएगा, लेकिन फिर भी उस बिल में आपको जीएसटी लगा हुआ मिलेगा, है ना। नहीं, उसका रीज़न बताता हूँ क्या है कि जब स्वप्निल यहाँ पर पी रहा था तो सिर्फ पिएगा तो नहीं, चखना भी खाएगा, है ना। तो उसने हो सकता है कि रोस्टेड पीनट्स मंगाए हो, मसाला पापड़ मंगाया हो, है ना, कुछ रोस्टेड तंदूर वगैरह, कुछ पनीर मंगाया हो, तो ऐसी सब चीज़ें भी हो सकती है। तो जब आप बिल देखो तो उसमें ये भी देखना कि आपने जो है कुछ खाने पीने का तो आइटम नहीं मंगाया है, क्योंकि अगर आपके बिल में कुछ एडिबल आइटम्स हैं, कुछ फूड प्रोडक्ट्स हैं, तो खाने पीने के आइटम को हमने थोड़ी यहाँ पर जो है एग्जेम्प्ट किया है, सही है ना। तो अगर आपके बिल में दारू प्लस खाने पीने का आइटम है तो दारू पर आपको वैट सीएसटी मिलेगा, लेकिन जो खाने पीने का आइटम है उस पर आपको जीएसटी मिलेगा। एंड रेस्टोरेंट पर जीएसटी होता है at the rate of 5%, restaurant पर जीएसटी होता है एट द रेट ऑफ 5%। तो आपका अगर समझो कि खाने पीने का आइटम उसमें 2000 का था, तो 2000 पर 5% मतलब 100 रुपये आपको अलग से जीएसटी लगा हुआ मिलेगा। तो कभी भी ध्यान रखना, अगर आप किसी पब लाउंज बार में जाते हैं और आपको अगर दारू के ऊपर जीएसटी दिखता है तो वो दारू के ऊपर नहीं होगा, वो किसके ऊपर होगा? चखने के ऊपर होगा। ये क्लियर है, है ना? ओके, चखना सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज में उसको बार स्नैक्स कहते हैं, है ना, हमारी भाषा में उसको चखना कहते हैं। ठीक है, डन, समझ आया? चले हम आगे। ओके, तो एक ये वाला मुद्दा हो गया। सेकंड वाला मुद्दा, आपने क्या बिल्स में सर्विस चार्ज देखा है? क्या आपने अपने बिल्स में कभी सर्विस चार्ज देखा है? रेस्टोरेंट में, रेस्टोरेंट में लगाते हैं, देखा है? तो ये सर्विस चार्ज भी होता है बिल पे और जीएसटी भी होता है, दोनों चीज़ें होती हैं। तो क्या ये दोनों चीज़ें अलग अलग हैं? अच्छा, किस किस ने ध्यान दिया है कि बिल्स पर सर्विस चार्ज होता है? किस किस को अंदाजा है कि रेस्टोरेंट के बिल पर सर्विस चार्ज होता है? होता है, है ना। वो हमारे ऊपर रहता है कि अपने को देना है कि नहीं, ठीक है। तो ये क्या डिफरेंस होता है सर्विस चार्ज में जीएसटी में, मुझे बताओ।
तो because वो लोग एस जी एस टी ऑलरेडी लगा के देते हैं।
क्या लगा के देते हैं?
एस जी एस टी
एसजीएसटी लगा के देते हैं, ठीक है।
हाँ, फिर उसके साथ और वो सर्विस चार्ज एक्स्ट्रा लेते हैं, तो S G S T is compulsory, service charge like आपको देना है।
ओके, मतलब बेसिकली जीएसटी लॉ के कारण लगाया है तो जीएसटी पे करना कंपलसरी होता है, ठीक है। लेकिन सर्विस चार्ज होता क्या है एक्चुअली, लेते क्यों है वो? सर्विस प्रोवाइड किया इसलिए, है ना। ऐसे तो हर कोई सर्विस प्रोवाइड करता है, तो रेस्टोरेंट्स वाले क्यों सर्विस चार्ज ले रहे हैं? आप किसी सैलून वाले के पास गए, बाल कटवाए, वो भी सर्विस दे रहा है, लेकिन वो सर्विस चार्ज तो नहीं लगाता है।
वो जीएसटी है, जीएसटी तो आएगा ही आएगा, सिर्फ अपन फोकस करें सर्विस चार्ज पर। उसका मुद्दा कैसे है कि देखो पहले क्या थे लोग जो है थोड़े है ना बड़े दिल वाले हुआ करते थे, तो होटल रेस्टोरेंट जाते थे तो थोड़ी थोड़ी टिप दे देते थे, है ना, पाँच रुपये दस रुपये सौ रुपये। आजकल अपन टिप विप देने में बिलीव करते नहीं है, सही बात है। तो इसलिए रेस्टोरेंट वाले ज़बरदस्ती का दस परसेंट का सर्विस चार्ज लगा देते हैं, ये बोल के कि दस परसेंट का जो अमाउंट है ये वेटर्स में बांट दिया जाएगा, ठीक है। तो पहले तो ये कंपलसरी लेते थे, फिर उसके बाद यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स जो है उन्होंने नोटिफिकेशन दिया, सर्कुलर दिया और कहा कि सर्विस चार्ज देना जो है वो ऑप्शनल है, आपकी इच्छा होगी तो देना, नहीं तो मत देना, ठीक है। तो ये करीब करीब हुआ था मई जून के आसपास। फिर उसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया कि सर्विस चार्ज को नहीं रोका जाए। दिल्ली हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया कि डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स ने क्या बोला, सर्विस चार्ज ऑप्शनल है। तो उसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला कि नहीं नहीं ऑप्शनल नहीं है, चलने दो। समझ आया सीक्वेंस, समझ आया? अब <clears throat> ये दो हफ्ते पहले मेरे साथ हुआ था, मैं ये एफसी रोड पे एक जगह गया था जहाँ पर उसने सर्विस चार्ज लगाया तीन सौ रुपये का, जस्ट फॉर एग्जांपल समझो तीन सौ रुपये का, साढ़े चार सौ रुपये का। तो हमने बोला सर्विस चार्ज हटाओ, तो उसने बोला नहीं हटाएंगे। हमने बोला ऑप्शनल है, बोले नहीं है। तो हमने बोला दिखाओ, तो दिल्ली हाई कोर्ट का डिसीजन दिखा रहा था, मतलब अभी स्टे लगाया था, दिल्ली हाई कोर्ट ने डिसीजन नहीं दिया है, स्टे दिया है कि भाई आप जो है अभी सर्विस चार्ज कलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मुझे बताओ कि अब आपको ये सब पता चला, आप उस सिचुएशन में होते तो आप क्या करते, सर्विस चार्ज देते थे कि नहीं देते थे? नहीं देते। उसने तो बोला कि दिल्ली हाई कोर्ट का स्टे ऑर्डर आया, हाँ यस वेरी गुड। तो पहला मुद्दा तो वो दिल्ली हाई कोर्ट है तो दिल्ली पर एप्लीकेबल होगा, अपने ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक है। हम उसको समझा रहे थे, समझ ही नहीं रहा था वो, ठीक है। तो <clears throat> उसने बोला सर एक काम करो, आप पे कर दो, उसके बाद आप कंप्लेंट कर देना, कोई दिक्कत नहीं ऐसा। तो बोले मैं सब आपको सील वील मार के दे रहा हूँ, साइन वाइन करके दे रहा हूँ। मैं बोला ठीक है। बोला तुम ठीक है, मैंने बोला सील वील लेके आओ मैं पे करता हूँ। बोलता नहीं सर पहले पे करो फिर मैं सील मार के दूंगा। बोला ऐसे मैं थोड़ी, मैं ऐसे थोड़ी भाग जाऊँगा, बाहर गाड़ी खड़ी है। मैंने बोला ऐसे कैसे भाग जाएंगे? तो मैं बोला नहीं आप पहले लेके आओ सील साइन, फिर मैं पेमेंट करूँगा। तो लेके आया, करीब साढ़े चार हज़ार का कुछ तो बिल बना था, उस पर सा-, साढ़े चार सौ का समझो सर्विस चार्ज था। तो पे किया। उसके बाद उसने सब सील वील मार के दिया है ना, उस पर पेड वेड लिख के दिया उसने, मेरे पास है कि नहीं, मैं उसको कंप्लेंट करने के लिए रखा है मैंने, उस कंप्लेंट की भी है मैंने, बताता हूँ आपको उसकी कहानी, बट यहाँ पर अभी मेरे पास है कि नहीं है डाउट, बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे, बताता हूँ ना मैं उसने क्या किया मैंने फिर। तो उसके बाद CSEET का मेरा लेक्चर चल रहा था, हाँ ये है, ये मेरे पास है ना, मेरा CSEET का लेक्चर चल रहा था। तो तब मैंने उनको लाइव कंप्लेंट करके दिखाई। तो क्या हुआ, तो <clears throat> ये मान नहीं रहा था, इसने पाँच परसेंट सर्विस चार्ज लिया था। मैं आपको दिखाता हूँ है ना, अब मैं आपको जगह का नाम दिखा सकता हूँ लेकिन बिल में क्या क्या है वो नहीं दिखा सकता है ना, वो सब आपके काम का नहीं है क्योंकि क्या नहीं तो दोस्तों का बिल मुझ पर फट जाएगा। ठीक, देख पा रहे हो आप ये? नहीं, एक ही मिनट, अब देख पा रहे हो? हाँ अब दिख रहा है ना? ओके, तो ठिकाना एफसी सत्रह नवंबर का बिल है एंड वी आर टेकिंग पाँच परसेंट सर्विस चार्ज, और उस बंदे ने अपना नाम लिखा है और नंबर नंबर भी उसने लिख के दे दिया है। तो एक दो दिन बाद जो है मैंने कॉल किया, मैंने जहाँ पर कंप्लेंट रेज करते हैं ना, तो गूगल से नंबर निकाला, मैंने कंप्लेंट रेज किया। तो मैंने पूछा मैम बताओ कि पे करना है कि नहीं करना है। तो उसने कहा कि सर इलीगल है, मेरे पास फ़ोन रिकॉर्डिंग है। बोले सर इलीगल है, नहीं लेना चाहिए। तो बोले आपको कंप्लेंट रेज करनी है क्या? मतलब करनी है, बिल्कुल करनी है, क्यों नहीं करेंगे। तो पूरे दस पंद्रह मिनट उसने लिए और सारी की सारी चीज़ें पूछी, भाई कौन सी जगह पर गए थे, उसका जीएसटी नंबर बताओ, है ना, कितना आपको कितने बिल थे, सर्विस चार्ज कितना कितना था। तो दो बिल थे, तो दोनों का पूरा पूरा अमाउंट उसने लिख के लिया और उसने मुझे लिंक भेजा है जिस पर मुझे इसका फोटो अपलोड करना है, जो मैं भूल जाता हूँ, है ना। उसके बाद ये सर्विस चार्ज तो वापस आ जाएगा, पॉइंट नंबर वन। पॉइंट नंबर टू, चलो ये तो आ जाएगा साढ़े चार सौ रुपये, तीन सौ रुपये जो भी है। फिर मैंने बोला कि मैं कॉम्पनसेशन मांग सकता हूँ क्या? ये तो ठीक है ना, चार सौ की लड़ाई थोड़ी हो रही है, इतनी मेहनत कर रहे हैं तो भाई ऊपर से पैसा मिलना चाहिए। तो बोले सर मांग सकते हो। तो उसने कुछ तो वेबसाइट का नाम बताया है ना, ई <clears throat> कुछ तो ऐसे बताया, ई दाखिल, ई दाखिल करके बताया। तो बोले वहाँ पर मांग सकते हो। बोले कितना मांग सकता हूँ? बोले कि सर वो मैं नहीं बता सकती, आप अपने हिसाब से देख लेना। तो अभी बच्चे बोले सर एक लाख का डाल दो बोले। तो मतलब ऐसे भी नहीं होना चाहिए कि अनरीजनेबल होगा तो कुछ भी नहीं मिलेगा, थोड़ा रीजनेबल पाँच दस हज़ार डाल देंगे कि मेंटल हेरेसमेंट हुआ है, एम्बेरसमेंट हुआ है लोगों के सामने, ऐसा करके अपन कर सकते हैं। तो कहने का मतलब सर्विस चार्ज जो है वो होता है ऑप्शनल, क्योंकि सर्विस चार्ज अलग है, सर्विस टैक्स अलग है। तो आप बिल्कुल उसको पे करने से मना कर सकते हो। तो अगर आपको इन चीज़ों का नॉलेज है तो आप बिल्कुल लड़ झगड़ के वहाँ से हटवा सकते हो, और हम हटवाते ही हैं, चाहे वो पचास रुपये हो, चाहे सौ रुपये हो, चाहे दो सौ, चाहे पाँच सौ, ठीक है। ऐसी एक जगह हुआ था <clears throat> आ, क्या क्या नाम बताता हूँ ना अपना, देखो मॉल है कौन सा, फिनिक्स, फिनिक्स मॉल है, विमान नगर में फिनिक्स मॉल है। और आप घूमोगे, अभी तो नए नए आए हो तो थोड़ा तो आप चक्कर मारोगे, पवेलियन जाओगे, फिनिक्स जाओगे। तो फिनिक्स मॉल है, फिनिक्स मॉल में वहाँ पर कॉपर चिमनी करके रेस्टोरेंट है, है ना। तो कॉपर चिमनी में हम गए तो उसका बिल बना था थर्टी एट हंड्रेड रुपीज़ का, अड़तीस सौ का, और उसने दस परसेंट का सर्विस चार्ज लगाया था। तो मैंने उसको बोला सर्विस चार्ज हटा, तो उसने हटा दिया, मतलब उसने क्लियर कट हटा दिया, कोई दिक्कत नहीं। तो बिल हो गया लगभग लगभग पैंतीस सौ का, थर्टी फाइव हंड्रेड का, ठीक है। उसके बाद उसने हमको बोला सर जोमेटो पे पाँच फाइव स्टार रेटिंग दे दो। अब फ्री में काम तो अपन करेंगे नहीं, है ना। अब भाई फाइव स्टार रेटिंग दे रहे हैं तो हमको बदले में क्या मिल रहा है, क्योंकि उनका तो फाइव स्टार रेटिंग से वो तो कितने कंज्यूमर्स उनको मिल जाएंगे, लेकिन अपन जोमेटो या स्विगी पे मंगाते हैं तो पहले फोर स्टार प्लस रेटिंग देखते हैं जनरली, उसके बाद खाना मंगाते हैं। तो उसने बोला फाइव स्टार, तो हमने बोला ऐसे नहीं, कुछ कॉम्प्लीमेंट्री देना पड़ेगा।
तो उसने कुल्फी दिया था, वो तीन सौ रुपये की थी, तो उसने बोला कि सर मैं कॉम्प्लीमेंट्री कर देता हूँ, तो बिल से और उसने तीन सौ रुपये कम कर दिए ऐसा। तो अड़तीस सौ का बिल जो है वो थर्टी टू हंड्रेड पर आ गया, तो छः सौ की वहाँ पर नेट सेविंग हो गई। तो कहने का मतलब जो आप पढ़ रहे हो उसको कहीं ना कहीं यूज़ करना ज़रूरी है, है ना। बाकी चीज़ें भी आपको पता होना ज़रूरी है। तो छः सौ रुपये की तो बचत होगी, तो मेरे तीन महीने का तो रिचार्ज निकल गया ना, दो सौ रुपये और डाला तो जियो का, है कि नहीं, आठ सौ उन्नीस बीस रुपये का जो भी होता है। तो मतलब ये चीज़ें कुछ कुछ होती है जो आप बिल्कुल प्रैक्टिकली अप्लाई कर सकते हो। और किसी भी रेस्टोरेंट में जाओ और आपको कभी भी रेटिंग देने के लिए बोलें तो आप उनको बोलना कॉम्प्लीमेंट्री दो, या तो आइसक्रीम ला के देंगे या कुल्फी ला के देंगे, कुछ तो ला के देंगे, लेकिन हंड्रेड परसेंट ला के देंगे। ठीक है, डन, समझा? चलेंगे हम आगे। तो डिफरेंस समझ आया service charge and service tax में। तो सर्विस टैक्स मतलब जीएसटी कंपलसरी है, सर्विस चार्ज ऑप्शनल है, अभी भी ऑप्शनल है, आप बिल्कुल जो है मना कर सकते हो। क्या बोल रहे हैं, दस करोड़ का डाल दो बोल रहे हैं क्लेम, हद नहीं होगी थोड़ी सी। ये संभाल के रखता हूँ, ये दस हज़ार की पर्ची है मेरी, देखते हैं कॉम्पनसेशन डालते हैं, अगर पैसा आया तो पार्टी आप लोगों को, पैसा आया तो, है ना। चलिए भाई, तो ये वाला आपका मुद्दा हो गया कि जीएसटी में alcoholic liquor for human consumption, meaning समझ आया? तो सिर्फ जो पीने वाली दारू है उस पर जीएसटी नहीं है, एंड बाकी चीजें जो हैं जिस पर अल्कोहल मिलाया जाता है उन सब पर जीएसटी आता है। देन उसके अलावा अपने को देखो सप्लाई वगैरह पढ़ना है, तो सप्लाई अपने पास होता है सीजीएसटी एक्ट के सेक्शन नंबर सेवन में, जो काफी डिटेल्ड कॉन्सेप्ट है, उसको हम आगे पढ़ेंगे। उसके पहले हम पढ़ लेते हैं गुड्स क्या होते हैं एंड सर्विसेज क्या होती हैं। तो आप वहां पर लिख लीजिए, नेक्स्ट लिख लीजिए डेफिनेशन ऑफ गुड्स, नेक्स्ट आप लिख लीजिए डेफिनेशन ऑफ गुड्स। तो ये जो मुद्दा है थोड़ा डिटेल में समझने लायक है, थोड़ा आपका ये वक्त लेगा, ध्यान से सुनना। आपको ये बीकॉम वीकॉम में भी सब काम में आता है, है ना, बीकॉम, एमकॉम, एमबीए, बीबीए, आप जो भी करो, जो भी टैक्स आप पढ़ रहे हो ना, हंड्रेड परसेंट आपको सेम सेम वहीं पर काम में आता है। ठीक है, मैं पढ़ाता ही था, अभी तो नहीं पढ़ाता हूँ बीकॉम, बीबीए, एमबीए वगैरह वगैरह को, तो सेम टैक्स होता है, बस थोड़ा सा ऊपर ऊपर से पढ़ा दिया जाता है। जो टैक्स मैं यहाँ पर सौ दिन में पढ़ाता हूँ, वहाँ पर मतलब मैं तीन सौ घंटे में पढ़ाता हूँ, बीकॉम वालों को चालीस घंटे में निपटा देते हैं पूरा, है ना, फाइव एट्स वगैरह वगैरह जो भी है, लेकिन आपको सेम काम में आता है, सुनेगा। तो सबसे पहले अपने को यहाँ पर पढ़ना है definition of goods. Now what do you mean by goods? आपके हिसाब से, आपके हिसाब से गुड्स का मीनिंग क्या होता है? Goods means commodity, any kind of movable property. तो गुड्स का मतलब होता है any kind of movable property, कोई भी चीज अगर आप मूव कर पाओ तो वो गुड्स है। ठीक है, तो लिखना स्टार्ट करना, थोड़ी बड़ी सी डेफिनेशन है। तो पहले तो अपनी फर्स्ट लाइन आई, goods means, goods means any kind of movable property.
Goods means any kind of movable property. Rumi पूछ रहे हैं सर टैक्स में 90 प्लस आए तो आईफोन देंगे ना? बिल्कुल देंगे, क्यों नहीं देंगे, 90 प्लस लाने पड़ेंगे। क्या बोले? वो देखेंगे, पर मिल जाएगा आपको अच्छा वाला, आपका नाम खराब नहीं होगा मार्केट में। चलो, तो हमने क्या बोला, goods means any kind of movable property. अब देखो मूवेबल का मतलब क्या होता है? जो एक जगह से दूसरी जगह जो मूव कर पाए, जो चलने वाला है, ठीक है। तो ये चेयर क्या ये मूवेबल है? क्या ये चेयर मूवेबल है? चलने वाली है क्या? नहीं। मूवेबल मतलब जिसको अपन एक जगह से दूसरी जगह मूव कर पाए। What do mean by property? What do mean by property? Yes, property means anything which is of value. Upon property का मतलब समझते हैं लैंड, बिल्डिंग वगैरह, लेकिन यहाँ पर प्रॉपर्टी का मतलब होता है anything which is of value. Anything which is of value मतलब किसी भी चीज की अगर आप कीमत निकाल सको तो प्रॉपर्टी है। अगर आप किसी भी चीज की कीमत निकाल सको तो वो प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो गुड्स का मतलब हमने क्या बोला, it is any kind of movable property. जैसे मुझे बताओ ये रिमोट, क्या ये गुड्स है? ये मूव कर सकते हैं, इसकी वैल्यू भी है, तो ये मूवेबल प्रॉपर्टी है, ठीक है। ये जो आपका, ये जो चूहा है, मतलब ये माउस है, है ना, ये भी मूव कर सकते हैं, इसकी भी वैल्यू है, तो ये भी मूवेबल प्रॉपर्टी है, है ना। आप लोगों ने जो कुछ कुछ लोगों ने जो चश्मा पहन के रखा है, क्या वो भी गुड्स है? मूव कर सकते हो, उसकी वैल्यू भी है, तो मूवेबल प्रॉपर्टी है, है ना। आपके घर में हो सकता है पेट्स हो, किसी घर में क्या कुत्ते बिल्ली ऐसे कुछ, कोई भी पेट लवर नहीं है, है क्या? घर वालों को मतलब आपके अलावा भी टाइम मिल जाता है, है ना, बाकी लोगों के लिए। <clears throat> तो है ना, जिनके यहाँ पर पेट्स वगैरह है, तो जो आपके पेट्स हैं, है ना, क्या वो भी मूवेबल प्रॉपर्टी है क्या? पेट्स जो है वो गुड्स में आएंगे क्या? नहीं, क्यों? खुद से मूव कर सकते हैं। अच्छा, मतलब जो खुद से मूव कर सकते हैं वो गुड्स में नहीं आएगा ऐसा। अच्छा, रोबोट, रोबोट लिविंग बीइंग है, ठीक है। अच्छा मुझे बताओ ये कुत्ते बिल्ली वगैरह बिकते हैं कि नहीं बिकते हैं दुकानों में? बिकते हैं ना, तो गुड्स में आते हैं, है ना, गुड्स में आते हैं क्योंकि मूवेबल है एंड उसकी वैल्यू भी होती है। तो इस हिसाब से तो हम लोग भी गुड्स हुए, है ना, हम लोग भी माल हुए, है कि नहीं? आप कुछ कुछ तो मानते ही होंगे, कहने में शर्माते हैं, है ना, पर हम भी गुड्स ही हो गए ना, हम भी मूव कर सकते हैं, हमारी वैल्यू है कि नहीं, है ना, अमूल्य है हम, अमूल्य तो बिल्कुल वैल्यू है, लेकिन हमको बेचा जाए तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो जाएगी, है ना, थोड़ा सा इलीगल काम हो जाएगा, इसलिए क्या कॉन्स्टिट्यूशन प्रोहिबिट करेगा, केस हो जाएगा, एकदम सही बात है, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर गुड्स का मीनिंग होता है any kind of movable property, तो कोई भी चीज जिसको मूव कर पाओ उसको आप गुड्स कहते हैं, ठीक है। अब इट एक्सक्लूड्स, नीचे लिखना, it excludes money and securities.
It excludes money and securities. तो गुड्स में क्या नहीं आता है? तो गुड्स में पैसा नहीं आता है एंड सिक्योरिटीज नहीं आती है। बताता हूँ उसका मीनिंग क्या है। एंड इंक्लूड्स, नीचे लिखना, and includes actionable claim, and includes actionable claim, growing crops, grass, etcetera, which are attached to, which are attached to or forming part of the land, which are attached to, which are attached to or forming part of the land and which are to be severed, and which are to be severed under a contract of sale, and which are to be severed under a contract of sale. ध्वीर जो आपने सेल ऑफ गुड्स एक्ट में पढ़ के रखा है उससे थोड़ा सा अलग है। अगर किसी ने सेल ऑफ गुड्स एक्ट पढ़ के रखा है उसमें भी गुड्स की डेफिनेशन आती है, लेकिन वो थोड़ी सी अलग होती है। जीएसटी में गुड्स की डेफिनेशन थोड़ी सी अलग होती है, है ना, एक दो एक दो पॉइंट्स का डिफरेंस है। यस, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट का भी आपका अलग बैठेगा। मैं आपको डिफरेंस बताता हूँ, मेन डिफरेंस क्या है। पहले तो आपने लिखा क्या, राइटिंग समझ में आ रही है क्या? नहीं समझ में आ रही तो आदत डाल लो, ऑप्शन नहीं है आपके पास, क्योंकि मैंने कोशिश कर ली है, मेरी नहीं सुधरती है, तो इसलिए आप जो है समझने की इस यहाँ पर ज़्यादा डाल लो। सुनो, तो हमने यहाँ पर क्या बोला, goods means any kind of movable property, मतलब कोई भी चीज़ जो आप मूव कर सकते हो वो गुड्स है, but excludes money, but excludes money and securities. मतलब मनी एंड सिक्योरिटीज जो है वो गुड्स नहीं है। मनी एंड सिक्योरिटीज जो है वो गुड्स नहीं है। गुड्स नहीं है मतलब उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। मनी एंड सिक्योरिटीज गुड्स नहीं है, इसका मतलब उस पर जीएसटी नहीं आएगा। कहने का मतलब क्या, अब ये डेफिनेशन आपने लिख ली है ना, तो नीचे एग्जाम्पल लिखते हुए चलना। जैसे फॉर एग्जाम्पल देखो यहाँ पर समझो मोनिका है, फॉर एग्जाम्पल समझिए मोनिका है, मोनिका ने यहाँ पर स्नेहा को, मोनिका ने यहाँ पर स्नेहा को दस हजार रुपये दिए थे, मोनिका ने स्नेहा को दस हजार रुपये दिए थे एंड वापस भी दस हजार रुपये ले लिए, एंड वापस भी दस हजार रुपये ले लिए। तो क्या इस पर जीएसटी आएगा?
मतलब इट इज लाइक कि मैंने आपको 500 का नोट दिया, आपने एक दिन के बाद 500 रुपये लौटा दिए, तो क्या इस पर जीएसटी आएगा? तो आंसर इज नो। यस, क्योंकि this is a pure transaction in money, क्योंकि this is a pure transaction in money. मैंने आपको 500 रुपये दिया, आपने 500 रुपये लौटा दिए, तो इसमें कुछ भी सर्विस वगैरह या गुड्स वगैरह जनरेट नहीं हो रहे हैं, ये तो सिर्फ सिंपल मनी का ट्रांजेक्शन है। मैंने 500 दिया, आपने 500 लौटा दिए, इसमें जीएसटी का कोई संबंध नहीं है, क्योंकि जीएसटी किस पर आता है? या तो गुड्स पर या तो सर्विसेज पर। तो यहाँ पर तो ना गुड्स का कुछ हो रहा है ना सर्विसेज का कुछ हो रहा है, ना यहाँ पर गुड्स का कुछ हो रहा है ना सर्विसेज का कुछ हो रहा है। मैंने 500 दिया, आपने 500 रुपये लौटा दिए, बात वहां पर खत्म हो गई। ठीक है, तो इस वाले एग्जाम्पल में जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन अगर हमने आपको 10,000 रुपये दिए होते एंड आपने लौटाए होते 11,000 रुपये, अगर मैं आपको 10,000 रुपये देता एंड सपोज आप मुझे 11,000 रुपये लौटा रहे हो, तो क्या इसमें जीएसटी आएगा?
क्योंकि सर वो उसमें प्रॉफिट आपको होगा ना।
परफेक्ट, करेक्ट। अच्छा मुझे बताओ कि मैंने आपको 10,000 दिए तो आप मुझे 11,000 क्यों लौटा रहे हो? इंटरेस्ट ही होगा ना, करेक्ट है, परफेक्ट, एकदम क्लियर है, है ना, एकदम परफेक्ट है। तो मैंने आपको 10,000 रुपये दिए, आपने 11,000 क्यों लौटाए? क्योंकि मैंने आपसे ब्याज लिया होगा, मैंने आपसे इंटरेस्ट लिया होगा 1,000 रुपये का। तो मैं आपको पैसा दे रहा हूँ तो फ्री में तो नहीं दे रहा हूँ, मैं भी कुछ कमा रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने आपको बोला कि ये लो मेरे 10,000 और इस पैसे को यूज़ करो। मैंने आपको कहा कि ये लो 10,000 और इस पैसे को यूज़ करो, लेकिन आप जो पैसा यूज़ करोगे बदले में मैं कुछ कंसीडरेशन लूंगा, मैं कुछ बदले में आपसे एक्स्ट्रा चार्ज करूंगा, मैं आपसे 1000 रुपये एक्स्ट्रा चार्ज करूंगा। तो वो जो 1,000 रुपये है वो मैं आपको वैल्यू ऑफ सर्विस के चार्ज कर रहा हूं। मैंने आपको एक सर्विस दी है, सर्विस क्या दी है? मेरा पैसा यूज करो। मैंने आपको एक सर्विस दी है, सर्विस में क्या बोला है कि मेरा पैसा यूज करो, लेकिन उसके बदले में आपको मुझे 1000 रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। तो वहां पर फिर वो सप्लाई ऑफ सर्विस आता है 1000 रुपए का। मैंने आपको 10,000 रुपए दे दिए, आपने 10,000 ही लौटा दिए, तो वहां पर कुछ भी एक्स्ट्रा इनकम नहीं आ रही है, तो उस पर कुछ भी जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन अगर मैंने आपको 10,000 रुपए दिए एंड आपने 11,000 लौटा दिए तो 1,000 एक्स्ट्रा रहे, तो वो सर्विस है एंड उस पर जीएसटी आएगा। जैसे आप बैंक के पास जाके लोन लेते हो, सपोज आपने 50 लाख रुपए का लोन लिया था और आपने बैंक को 55 लाख, 55 लाख यहाँ पर लौटाए, तो बैंक ने 5 लाख कमाए। तो क्यों कमाए 5 लाख? क्योंकि बैंक ने आपको सर्विस दी थी, लोन की सर्विसेज दी थी, करेक्ट है। तो अगर उनको जीएसटी लगाना भी होगा तो सिर्फ वो 5 लाख रुपए पर लगाएंगे, पूरे अमाउंट पर नहीं। समझ आया क्या? तो मैंने आपको 10,000 दिए, 10,000 वापस आ गए, उस पर कोई जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन मैंने ऊपर का जो 1,000 रुपये लिया है, जो मैं कमा रहा हूं, जो मैं सर्विस देने का चार्ज कर रहा हूं, जीएसटी अगर आएगा तो उस 1,000 रुपए पर आएगा।
क्लियर हुआ? तो in short, in simple words, pure transaction in money अगर है तो उस पर जीएसटी नहीं आता है। ठीक है, तो इसलिए हमने क्या किया है, मनी को यहां पर एक्सक्लूड किया है। तो जैसे इस वाले एग्जांपल में मैंने आपको दस हज़ार दिए थे, आपने ग्यारह सौ लौटा दिए, तो यहां पर देखो वैल्यू ऑफ सर्विस आ जाएगी एक हज़ार रुपये and GST will be on one thousand rupees. तो जीएसटी जो आएगा वो एक हज़ार रुपये पर आएगा। अब दो मिनट के लिए अज्यूम कर लो कि जीएसटी का रेट अठारह परसेंट है। दो मिनट के लिए अज्यूम कर लो जीएसटी का रेट अठारह परसेंट है, तो मैं आपसे एक हज़ार प्लस अठारह परसेंट मतलब है ना ग्यारह सौ अस्सी, मतलब एक सौ अस्सी, तो मैं आपसे एक सौ अस्सी रुपये का जीएसटी लूंगा एंड सरकार को दे दूंगा। ठीक है, मैं आपके यहाँ पर क्या करूंगा, <clears throat> एक सौ अस्सी रुपये लूंगा और सरकार को दे दूंगा। तो अगर मैं आपसे दस हज़ार ही वापस लेता तो कोई जीएसटी नहीं आता था, लेकिन मैं कुछ एक्स्ट्रा पैसा कमा रहा हूँ तो उस पर मैं जीएसटी लगाऊंगा। तो पहला वाला पॉइंट क्लियर, मनी वाला। ठीक है, अब बच्चे कैसे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो बच्चे कहते हैं कि सर देखो, <clears throat> सपोज मैंने आपको मोबाइल बेचा, अज्यूम करो पचास हज़ार में, और आपने मुझे पचास हज़ार रुपये दिए, तो बच्चे कहते हैं सर इसमें भी तो मनी है ना, यहाँ पर भी तो पैसे का ट्रांजेक्शन हो रहा है, है ना। मतलब बच्चे ऐसा सोचते हैं कि सर आपने मोबाइल दिया लेकिन बदले में यहाँ पर भी तो पचास हज़ार का पैसा है, तो उस पर आप कैसे जीएसटी लगा रहे हो? तो यहाँ पर पैसा आप क्यों दे रहे हो? क्योंकि आपको गुड्स मिल रहे हैं ना, तो गुड्स या सर्विसेज बीच में इन्वॉल्व हैं तो जीएसटी आता है। अगर मैं आपको दस हज़ार दूं और दस हज़ार वापस ले लूं तो बीच में ना कोई गुड्स है ना कोई सर्विस है, तो वहां पर जीएसटी कैसे आएगा? सही है ना। लेकिन अगर मैं आपको दस हज़ार देके ग्यारह हज़ार वापस ले रहा हूँ तो एक हज़ार मैं एक्स्ट्रा ले रहा हूँ क्योंकि मैंने आपको सर्विस दी है कि पैसा यूज करो, उसका आप चार्जेस पे कर रहे हो, मतलब इंटरेस्ट पे कर रहे हो, तो उस पर जीएसटी आएगा। क्लियर हुआ? कोई डाउट, कोई दिक्कत तो बताइए। परफेक्ट, ओके। तो हमने गुड्स की डेफिनेशन से बात बाहर किया सबसे पहले मनी को, फिर ये लिख लिया क्या आपने, है ना? नहीं लिखा तो फटाफट से लिखो। फिर एग्जाम्पल नंबर टू मैं थोड़ा सा यहाँ पर साइड में लिखते हुए चलता हूँ, जिन्होंने नहीं लिखा है वो एग्जाम्पल नंबर वन लिखो। एग्जाम्पल नंबर टू, सपोज आपने अदानी पावर का शेयर खरीदा फॉर रुपीज फोर हंड्रेड। ये अच्छा, ये अठारह परसेंट जीएसटी हम मोनिका से ले सकते हैं ना? मोनिका से नहीं स्नेहा से लेंगे, मोनिका से नहीं स्नेहा से लेंगे। बताता हूँ, दो मिनट रुक जाओ। नहीं गीता, सिर्फ कैश ट्रांजैक्शन पर जीएसटी आता है ऐसा नहीं है, कैसे भी पेमेंट करो कोई दिक्कत नहीं है।
तो एग्जाम्पल नंबर वन आपका हो गया, एग्जाम्पल टू पर आ जाए। सुनिए, तो यहाँ पर <clears throat> आपका अदानी पावर का शेयर है समझो चार सौ रुपये का। तो आपको पता है कि शेयर्स कैसे खरीदते बेचते हैं, सबको आइडिया है? सबको आइडिया है क्या कैसे खरीदते बेचते हैं?
स्टॉक एक्सचेंज में जाकर सर
स्टॉक एक्सचेंज में जाएंगे, पर कैसे जाएंगे? तो डीमेट अकाउंट खुलवाना पड़ेगा। अपने को शेयर्स में खरीदना या बेचना है तो डीमेट अकाउंट खुलवाना पड़ेगा, ठीक है। डीमेट अकाउंट के लिए आपके पास ब्रोकर होते हैं, जीरोधा हो गया, एंजल वन हो गया, ग्रो ऐप हो गया, पेटीएम हो गया, जो भी है, आप यहाँ पर जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड वहां से जाकर शेयर्स खरीद और बेच सकते हो, ठीक है। तो होता कैसे, जैसे जस्ट फॉर एग्जांपल आपको प्रोसेस बताता हूँ। सपोज जीरोधा ये अपना क्या है, एक ब्रोकर है। तो मैंने जीरोधा के पास अकाउंट ओपन करवाया और मेरे पास समझिए आईसीआईसीआई का बैंक अकाउंट है और मुझे समझिए यस अदानी पावर का शेयर खरीदना है समझो चार सौ रुपये का। तो ट्रांजैक्शन कैसे होता है कि मैं आईसीआईसीआई बैंक से अपने डीमैट अकाउंट में चार सौ रुपये डालूंगा एंड फिर वो चार सौ रुपये यूज़ करके मैं अदानी पावर का शेयर परचेज करूंगा। सही है ना? ऐसे ही होगा। और जब बेचते हैं तो भी ऐसे ही होता है। सपोज ये अदानी पावर का शेयर बिक गया चार सौ तीस रुपये में, मैंने इसको सेल किया तो ये चार सौ तीस रुपये मेरे डीमैट अकाउंट में आता है एंड फिर वहाँ से मैं इसको अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, मेरी इच्छा तो कर सकता हूँ, नहीं तो वहीं पर पड़ा रहेगा। तो ऐसा प्रोसेस होता है। क्लियर है? अब मुझे बताइए कि अगर मैंने ये एक शेयर खरीदा चार सौ रुपये का, तो क्या इस पर भी जीएसटी आएगा?
तो नहीं आएगा
अगर मैंने ये चार सौ रुपये का शेयर खरीदा तो क्या इस पर भी जीएसटी आएगा? क्यों नहीं आएगा?
सर, इसलिए नहीं आएगा क्योंकि सर ये इन्वेस्टमेंट है।
क्योंकि इन्वेस्टमेंट है। अच्छा, जिन्होंने सेल ऑफ गुड्स एक्ट की डेफिनेशन पहले पढ़ के रखी है, तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट में शेयर्स वगैरह आता है पुरानी दूसरी डेफिनेशन में, है ना। सेल ऑफ गुड्स एक्ट में अगर आपने गुड्स की डेफिनेशन पढ़ी है तो वहां पर शेयर्स वगैरह सिक्योरिटीज वगैरह कवर अप होती हैं, लेकिन जीएसटी की डेफिनेशन में सिक्योरिटीज जो हैं, सिक्योरिटी मतलब ये शेयर्स डिबेंचर्स वगैरह है ना, ये जो शेयर्स डिबेंचर्स वगैरह आपके पास जो होते हैं, ये हमने गुड्स की डेफिनेशन से बाहर करके रखा है, मतलब इस पर जीएसटी नहीं आता है। उसका दिक्कत ये हो जाती कि इंडिया में रोज हजारों करोड़ों के शेयर्स खरीदे और बेचे जाते हैं, ठीक है। तो आप अज्यूम कर लो कि अगर एक दिन में इंडियन स्टॉक एक्सचेंज में दस हजार करोड़ के शेयर्स खरीदे अगर बेचे जा रहे हैं और सरकार इस पर समझो अगर अठारह परसेंट का जीएसटी लगा भी देती तो भाई ये अठारह सौ करोड़ हो जाता। तो डेली के अठारह सौ करोड़ कौन पे कर रहा होता? जो शेयर्स खरीद रहे और बेच रहे हैं। तो एक तो शेयर्स में प्रॉफिट होना थोड़ा सा डाइसी रहता है, कभी होता है कभी नहीं होता है। जो ट्रेडिंग करते हैं उसके ऊपर लोग अठारह सौ अठारह सौ करोड़ का टैक्स पे करेंगे, दिक्कत हो जाती ना।
तो सरकार जब जीएसटी ड्राफ्ट कर रही थी तो पहले उन्होंने लिखा था कि शेयर्स पर जीएसटी आएगा, लेकिन बाद में उनको समझ में आया कि नहीं, कि जीएसटी तो अल्टीमेट कंज्यूमर को पे करना पड़ता है, जो भी कस्टमर होता है फाइनली जीएसटी उसकी जेब से जाता है, तो इसमें जो शेयर्स खरीद बेच रहे हैं उनको बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए हमने सिक्योरिटीज को जीएसटी की डेफिनेशन से, गुड्स की डेफिनेशन से बाहर करके रखा है। मतलब जब आप शेयर्स या डिबेंचर्स खरीदते या बेचते हैं तो उस पर जीएसटी नहीं आता है, ठीक है। तो अगर मैं अदानी पावर का शेयर खरीदूं, बेचूं, कुछ भी करूं, तो ये चार सौ रुपए पर जीएसटी नहीं आएगा। क्या बोल रहे हो? क्रिप्टो करेंसी पर लगाते हैं, क्रिप्टो करेंसी पर जीएसटी आता है, क्योंकि सिक्योरिटीज की जो यहाँ पर डेफिनेशन है ना उसमें क्रिप्टो करेंसी नहीं आता है। ऐसा क्रिप्टो करेंसी पर अपना जीएसटी आता है, इनकम टैक्स भी आता है, अपन पढ़ेंगे, ठीक है। इतना क्लियर हुआ पक्का? ओके। तो इसी एग्जांपल को मैं एक स्टेप और आगे बढ़ाता हूँ। सपोज मैंने अदानी पावर का शेयर खरीदा चार सौ रुपये का, और इस पर जो ब्रोकर था जिसके पास मैंने डीमैट अकाउंट खुलवाया था, वो भी तो अपना कमीशन लेगा ना, वो मुझे थोड़ी फ्री में सर्विस प्रोवाइड करेगा। तो वो जीरोधा वाला डीमैट अकाउंट वाला क्या बोल रहा है कि मेरे इससे आप शेयर्स खरीदो बेचो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं पर ट्रांजेक्शन आपसे बीस रुपए लूंगा, ठीक है। तो मैंने चार सौ रुपये का शेयर खरीदा बेचा एंड मुझे बीस रुपए का उसको कमीशन भी देना पड़ेगा। तो क्या बीस रुपए पर जीएसटी आएगा? क्या बीस रुपए पर जीएसटी आएगा? तो आंसर इज यस, इस पर जीएसटी आएगा। क्योंकि देखो ध्यान से देखना, चार सौ रुपये का जो शेयर था वो तो सिक्योरिटीज है, तो सिक्योरिटीज में जीएसटी नहीं आता है, लेकिन वो खरीदने बेचने के लिए मुझे फैसिलिटी प्रोवाइड की है ना, तो वो जो मेरा ब्रोकर था उसने मुझे सर्विस प्रोवाइड की है एंड सर्विस प्रोवाइड करने का उसने बीस रुपए लिया है, तो क्या बीस रुपए पर जीएसटी आएगा? तो आंसर इज यस ना, आंसर इज यस। तो अज्यूम करो अगर जीएसटी का रेट समझो पाँच परसेंट होता, अगर जीएसटी का रेट अगर पाँच परसेंट होता तो बीस का पाँच परसेंट इज एक रुपये, तो अपने को टोटल इक्कीस रुपये पे करने पड़ते हैं, मतलब अपने अकाउंट से कट जाते हैं। अपन जो डीमेट अकाउंट में पैसा रखते हैं ना, वहां से पैसा आपका कट जाता है। क्लियर हुआ? तो एक बार वापस से देखो, हम गुड्स की डेफिनेशन पढ़ रहे थे। गुड्स की डेफिनेशन में लिखा हुआ था goods means any kind of movable property, किसी भी तरीके की मूवेबल प्रॉपर्टी अगर है तो गुड्स है, बट एक्सक्लूड्स, किसको हमने बाहर किया है? हमने मनी को बाहर किया है, सिक्योरिटीज को बाहर किया है। मतलब मैंने आपको पाँच सौ दिया, आपने पाँच सौ लौटा दिए, उस पर जीएसटी आएगा? Answer is no. सपोज आपने रिलायंस इंडस्ट्रीज का शेयर खरीदा अट्ठाईस सौ रुपए का, क्या उस पर जीएसटी आएगा? Answer is no. लेकिन जो ब्रोकर है जो आपसे कमीशन ले रहा है, क्योंकि आपने यहाँ पर शेयर खरीदा था, सपोज उसने पचास रुपए की कमीशन लिया, तो क्या उसकी कमीशन पर जीएसटी आएगा? आंसर इज यस, क्योंकि वो आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहा है एंड वो सर्विस प्रोवाइड करने पर फिर वो जीएसटी आपसे वसूल करेगा।
क्लियर हुआ? पक्का एकदम? ओके, तो ये आपका एग्जाम्पल हो गया किसका, सिक्योरिटीज का। तो इसको भी नोट डाउन कर लेना, मैं इसको थोड़ा सा जो है है ना अच्छे से लिख देता हूँ। तो ये जो आपका अदानी पावर का जो शेयर है समझो चार सौ रुपये का, ये सिक्योरिटीज है, इस पर जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन जो आपका ब्रोकर था उसने कमीशन लिया बीस रुपये का, तो क्या उस पर जीएसटी आएगा? आंसर इज यस। तो इतना ही लिखो जैसे मैंने लिखा है ना, आपको बाद में भी समझ जाएगा। इसको प्रॉपरली नोट डाउन कर लो, ठीक है। स्नेहा क्लियर हो गया बताइए, स्नेहा शर्मा क्लियर हो गया बताइए। कोई डाउट, कोई दिक्कत अभी तक किसी पॉइंट में, कोई समस्या हो तो बताइए, बताइए। किस पर? ड्रोन्स पे जीएसटी लगता है, यस। क्या बोल रहे हो? इंटरेस्ट पे? इंटरेस्ट पे नहीं लगता है, इंटरेस्ट पे जीएसटी एग्जेम्प्ट है, है ना। अपने को एक्चुअली वो चैप्टर है नहीं, वो अपने को प्रोफेशनल में है। मैं आपसे कल आप आए थे ना, और अपन देखो डिस्कस कर रहे थे कुछ कुछ चीज़ें जीएसटी से एग्जेम्प्ट है, जैसे पंडित की सर्विसेज मैंने बताई थी, होटल बुकिंग हज़ार रुपये से कम की, तो उसमें सौ एक सौ बीस सर्विस है, सर्विसेज जिसमें इंटरेस्ट भी लिखा हुआ है, तो बैंक जो इंटरेस्ट चार्ज करता है वो जीएसटी उस पर नहीं आता है। नहीं नहीं नहीं, जो बैंक इंटरेस्ट लेता है ना उस पर जीएसटी नहीं आता है, लेकिन जो डेबिट कार्ड चार्जेस हैं, क्रेडिट कार्ड चार्जेस हैं, एसएमएस चार्जेस हैं, है ना, डीडी वगैरह बनवाते हो, उन सब पर जीएसटी आता है। लोन को प्रोसेसिंग कराओ उसकी फीस लगती है, उन सब पर जीएसटी आता है, लेकिन इंटरेस्ट पर नहीं। और क्रेडिट कार्ड का कई बार पेमेंट करने में देरी हो जाती है तो इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, उस पर जीएसटी है, लेकिन नॉर्मल लोन पर इंटरेस्ट पर जीएसटी नहीं है। ठीक है, समझ आया पक्का एकदम? यस, द्वीर एकदम सही लिखा आपने, वो धीरे धीरे आपको और समझेगा, अभी तो एकदम स्टार्टिंग है। चलिए, तो हमने यहाँ पर अभी जो पढ़ा वो पढ़ा कि मनी एंड सिक्योरिटीज को हमने बाहर किया है, बट इंक्लूड्स एक्शनेबल क्लेम। फिर आगे क्या लिखा हुआ था? But it includes what? Actionable claim. Now what do mean by actionable claim? What do mean by actionable claim?
यस कौशिक एकदम सही लिखा आपने, एकदम वर्ड टू वर्ड परफेक्ट लिखा आपने। डिम्पल थोड़ा रुक जाओ, आपको समझेगा। हाँ ना, बताओ what do mean by actionable claim? सुना है आपने पहले वर्ड कभी इलेवन ट्वेल्थ में या कभी भूले भटके बीकॉम वीकॉम में सुन लिया होगा ऐसा कुछ? नहीं। एक्शनेबल क्लेम मतलब, एक्शनेबल क्लेम मतलब ऐसा क्लेम जिस पर एक्शन लिया जा सके। ठीक, बड़ा सिंपल सा मीनिंग है इसका। एक्शनेबल क्लेम मतलब ऐसा क्लेम जिस पर एक्श-, जिस पर एक्शन लिया जा सके। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अभी समझिए कि यहाँ पर डिम्पल है, डिम्पल ने ना गुड्स सेल किए हैं, अभी आपका नाम भूल गया मैं, क्या है, साइली, है ना। डिम्पल ने गुड्स सेल किए हैं समझो यहाँ पर साइली को, और समझिए सेल किए हैं दस हज़ार रुपये के। डिम्पल ने साइली को दस हज़ार रुपये के गुड्स बेचे और उधार में बेचे, और बाद में साइली जो है वो पैसा नहीं दे रही है, पैसा खा गई वो दस, दस हज़ार रुपये। तो मुझे बताओ कि क्या डिम्पल साइली के ऊपर जाके केस कर सकती है? क्या डिम्पल कोर्ट में जा सकती है और कह सकती है कि साइली ने देखिए हमसे दस हज़ार के गुड्स लिए थे और पैसा नहीं दे रही है? बोल सकती है, ठीक है। तो जो उधार में बेचता है उसको अपन कहते हैं क्रेडिटर, है ना, और जिसको बेचा जाता है, जो कस्टमर होता है, उसको अपन कहते हैं डेटर। तो ये सबने बेसिक बेसिक पढ़ा है, है ना। तो अपन डेटर के ऊपर जाके केस कर सकते हैं, है ना। तो ये जो अपना डेटर है ये है अपना एक्शनेबल क्लेम। ये जो डेटर है इसको अपन कहते हैं एक्शनेबल क्लेम। मतलब ऐसा क्लेम, क्लेम दस हजार रुपए का था, क्लेम दस हजार का अपने को करना है, मतलब ऐसा क्लेम जिसके ऊपर आप जाके एक्शन ले सकते हो, मतलब ऐसा पैसा जो आपको रिकवर करना था एंड आप उसके लिए जाके केस कर सकते हो, that is called as actionable claim. बस मुद्दा ये है कि ये जो आपका क्लेम है ना ये अनसिक्योर्ड होना चाहिए, ये जो आपका क्लेम है ना ये अनसिक्योर्ड होना चाहिए। अब देखो सिक्योर्ड लोन होता है, अनसिक्योर्ड लोन होता है, सुना है आपने, है ना। कोई साइंस बैकग्राउंड से है क्या यहाँ पर? कोई वैज्ञानिक विज्ञान से आया हुआ नहीं, कोई नहीं। चलो, तो आपको ये सब पता है ना, सबको ये बात पता है, ओके। तो देखो <clears throat> सिक्योर्ड लोन मतलब क्या, जिसके बदले में अपन कोई सिक्योरिटी रखवाते हैं, ठीक है। अब देखो जैसे फॉर एग्जांपल समझो मुझे बिजनेस के लिए लोन लेना है दो करोड़ का, और मैंने उसके लिए क्या किया, अपने घर के कागजात गिरवी रखवा दिए, तो वो जो दो करोड़ हो गया, जो लोन हो गया वो सिक्योर्ड हो गया, मैंने कुछ ना कुछ सिक्योरिटी वहां पर रखवाई है। जैसे देखो आप गोल्ड लोन आपने सुना होगा, क्या बैंक्स के पास जाते हो या अलग अलग जो है फाइनेंस जो प्रोवाइड करते हैं, आप उनके पास अपना गोल्ड रखवाते हो और उनसे पैसा उठाते हो, तो वो भी जो अपन लोन लेते हैं वो भी क्या होता है, सिक्योर्ड लोन होता है। अनसिक्योर्ड लोन या अनसिक्योर्ड अमाउंट मतलब क्या, जैसे यहाँ पर जब भी नॉर्मली अपन गुड्स बेचते हैं, उधार में बेचते हैं, आपकी दुकान पर कोई कस्टमर आया और उसने बोला कि भाई पाँच दिन के बाद पेमेंट कर दूंगा, तो अपन उसको ये बोलते हैं कि तेरी घड़ी रख के जा, तेरी सोने की चेन रख के जा, फिर तेरे को उधार में माल देंगे। आप किसी को ब्रेड का पैकेट लेने गए, आप बोल रहे हैं कि नहीं नहीं आप गाड़ी की चाबी रख के जाओ, है ना, तो ही ब्रेड का पैकेट आप लेके जाना। ऐसा जनरली नहीं करते ना। तो ये आपका होता है अनसिक्योर्ड डेट, ठीक है। तो secured debt and unsecured debt. तो जब हम किसी को यहाँ पर माल वगैरह बेचते हैं उधार में, तो वो वाला जो डेट होता है वो अनसिक्योर्ड होता है, हम सामने वाले से कुछ गिरवी नहीं रखवाते हैं, सही है ना। तो एक्शनेबल क्लेम में जो आपका डेट है वो अनसिक्योर्ड होना चाहिए। जैसे इस वाले एग्जाम्पल में जब हमने डेटर को माल बेचा तो हमने कुछ उससे गिरवी नहीं रखवाया था, लेकिन हमारे पास ये अधिकार है कि हम उस डेटर से जाके, साइली से जाके दस हज़ार रुपये का अमाउंट लें। हमारे पास अधिकार है, हम जाके केस कर सकते हैं। Such kind of claim is called as actionable claim. So the claim on which action can be taken means you can approach the court for recovering the amount and the debt should be unsecured. जिसमें आप कोर्ट में जा सकते हो ये बोलने के लिए कि हमको अपना पैसा दिलाओ, एंड वो जो आपका डेट है वो अनसिक्योर्ड होना चाहिए। This is the example of actionable claim. तो मैं आपको लिखवा देता हूँ, ये हेडिंग आपने लिखी थी ना एक्शनेबल क्लेम की, तो इसमें नीचे लिखना it is a kind of claim that is amount for which a person can approach the court for its recovery. Interest पर जीएसटी क्यों लगेगा रितिका? इंटरेस्ट पर जीएसटी नहीं लगता है, है ना, इंटरेस्ट पर जीएसटी नहीं लगता है, प्रैक्टिकली नहीं लगता है, है ना। क्यों लग सकता था? क्योंकि अगर मैंने आपको दस हज़ार का लोन दिया था, आपने ग्यारह हज़ार लौटाए, तो एक हज़ार रुपये क्यों आपने मुझे ज़्यादा दिए? क्योंकि मैं आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहा था। मैंने आपको बोला कि ये लो पैसा यूज़ करो, लेकिन बदले में एक हज़ार देना। तो मैं जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा था मैं उसका पैसा ले रहा हूँ एक हज़ार, तो उस पर जीएसटी लग सकता था, प्रैक्टिकली नहीं लगता है, टैक्स फ्री रखा है। So it is a kind of claim for which a person can approach the court for its recovery and the claim should be and the claim should be unsecured and the claim should be unsecured. जो आपका क्लेम है वो अनसिक्योर्ड होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल डेटर्स, जैसे फॉर एग्जांपल डेटर्स, हाँ जी बताइए।
तो अगर वो केस
तो एक्शनेबल क्लेम की डेफिनेशन में नहीं आएगा, और उसमें फिर मुद्दा कैसे हो जाता है, वो जो आपका मॉर्टगेज वगैरह होता है ना, उस पर जो फिर आप जो है एक्स्ट्रा चार्ज करते हो इंटरेस्ट वगैरह, उस पर फिर जीएसटी देना पड़ता है। ऐसा करेंगे अपन आगे डिस्कस धीरे धीरे, आप और एस्पेक्ट समझोगे आपको ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। इंश्योरेंस पर लगता है क्या जीएसटी? इंश्योरेंस पर मतलब इंश्योरेंस का जो प्रीमियम अपन पे करते हैं ना, है ना, उस पर जीएसटी आता है। ठीक है, इंश्योरेंस प्रीमियम जो आप पे करते हो उस पर जीएसटी आता है। बोलिए इतना क्लियर है ना? ओके, तो एक आपने एग्जांपल लिखा डेटर्स, तो डेटर्स में आप ये वाला एग्जांपल चाहे तो लिख सकते हो कि डिम्पल ने यहाँ पर साइली को गुड्स बेचे थे दस हज़ार रुपये के, ठीक है, तो साइली यहाँ पर डेटर हो गई, तो this is called as our actionable claim. ये जो डेटर्स हैं this is called as our actionable claim, मतलब आप कोर्ट में जाके केस कर सकते हो पैसा रिकवर करने के लिए, एंड ये होना चाहिए अनसिक्योर्ड। ठीक है, जो ऑनलाइन देख रहे हैं भाई लाइक वाइक कर दिया करो, क्या आधे आधे लोग लाइक करते हैं, किससे शर्माते हो आप? शर्माने वाली बात नहीं कर दिया करो। चैट रेवेन्यू हाँ चालू तो है लेकिन भेजते नहीं बच्चे, फीस दे दी है ना अब, है ना। चलो <clears throat> क्लियर है, डन, चले हम आगे। लिखा क्या सबने? नहीं लिखा होगा तो बोलना, ऐसे आप नहीं बोलोगे तो मैं आगे चले जाऊंगा, फिर मत बोलना लिखने का टाइम नहीं देते। कौशिकी दुबे उस पर इनकम टैक्स आएगा, जो आप पूछ रहे हो उस पर इनकम टैक्स आएगा। बिल्कुल एडवर्टीजमेंट पर भी सर्विस जीएसटी लगता है। देखो एडवर्टीजमेंट करके देना भी क्या है, सर्विस ही है ना, तो उस पर भी जीएसटी आता है। मतलब नॉर्मली हर चीज़ पर जीएसटी आता है, हर चीज़ पर, जो हमने अलग से लिख के रखा है सब उस पर नहीं आता है। तो देखो फॉर एग्जाम्पल डेटर्स, सेकंड होता है जैसे बिल्स रिसीवेबल। सेकंड एग्जाम्पल आप लिख सकते हो बिल्स रिसीवेबल। बिल्स रिसीवेबल क्या होते हैं?
एक बिल रिसीव करना है, तो इस अमाउंट हमको रिसीव करना है।
बिल्स पेबल, बिल्स रिसीवेबल, ठीक है, और थोड़ा प्रिसाइज रेवेन्यू।
अमाउंट ऑफ बिल अपन सामने वाले को बना के देते हैं।
तो बिल्स रिसीवेबल मतलब एक डॉक्यूमेंट होता है ना, जिसमें अपन किसी को लिख के दे देते हैं कि भाई हम आपको दो महीने के बाद तीन हज़ार पाँच हज़ार पे कर देंगे, ठीक है। तो जो लिख के देता है उसके लिए यहाँ पर बिल्स पेबल होता है, और जिसको पैसा रिकवर करना होता है उसके लिए बिल्स रिसीवेबल होता है, ठीक है। तो नॉर्मल डेटर ने फॉर एग्जांपल आपको बिल्स रिसीवेबल जो है बना के दे दिया, तो अगर वो आपको पैसा नहीं दे रहा है तो आप जाके कोर्ट में केस कर सकते हो कि ये देखो बिल्स रिसीवेबल है, है ना, मेरा क्लेम है, अनसिक्योर्ड है, ये पैसा नहीं दे रहा है, तो even that is what actionable claim. हाँ, आप बैंक से डिस्काउंटिंग भी करवा सकते हो, तो जो डिस्काउंटिंग चार्जेस होते हैं उस पर भी जीएसटी आता है। करेंगे अपन, क्या बोल रहे हो? हाँ, मतलब ये प्रोमिसरी नोट ही हो गया, ठीक है। चलिए अब इसके अलावा जैसे फॉर एग्जांपल लॉटरी, फॉर एग्जाम्पल लॉटरी की टिकट हो गई, तो अगर आपको लॉटरी लग गई समझो पाँच करोड़ की और सामने वाला पैसा ना दे, तो आप जाके केस कर सकते हो, है ना, आप जाके केस कर सकते हो अपना पैसा रिकवर करने के लिए। अब वैसे लॉटरी लीगल होती है इलीगल होती है? आपने कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा है क्या? विंडफॉल गेन में आता है, ठीक है, वो इनकम टैक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जाता है विंडफॉल गेन में। बट मुझे तो आपने थोड़ा बहुत कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ा है क्या? उसमें वॉइड वॉइडेबल ऐसा कुछ पढ़ा है क्या? पढ़ा है क्या? वेजर पढ़ा है क्या? वेजर, वेरी गुड। तो वेजर एग्रीमेंट या वेजर कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? बैटिंग। तो वेजर वैलिड होता है कि वॉइड होता है? एक्सेप्ट इन मुंबई, बॉम्बे में इलीगल है, बॉम्बे में लीगल है, इलीगल है। अच्छा ठीक है, समझो आपने पुणे में यहाँ पर क्या किया, <clears throat> लॉटरी लगाई और जीत गए। तो मुझे बताओ कि लॉटरी भी वेजर में आता है ना, लॉटरी भी वेजर में आता है, और वेजर तो जनरली वॉइड होता है, फिर केस कैसे करोगे अगर कॉन्ट्रैक्ट ही वॉइड है? पढ़ा है ना आपने वॉइड कॉन्ट्रैक्ट? वॉइड कॉन्ट्रैक्ट बोले तो या वॉइड एग्रीमेंट मतलब जिसका कोई भी लीगल इम्प्लीकेशन नहीं है, कोई भी लीगल इंपैक्ट नहीं है, आप कुछ कर नहीं पाओगे, तो वॉइड हो गया। लेकिन फिर भी जाके कैसे केस करोगे? अच्छा अगर वेजर है, इलीगल है, तो फिर चलाते कैसे? अगर वेजर है, वॉइड ही है, फिर भी लॉटरी सेंटर चलाते कैसे? अभी आप लोग चाहे तो लॉटरी सेंटर ओपन कर सकते हो क्या? और ना, आपने भी टिकट्स बिछा दी बाहर, सौ टिकट छाप दी और लो लॉटरी हमसे, कर सकते हो क्या? अच्छा करते हैं ना लोग, फिर भी लॉटरी सेंटर्स होते हैं ना आसपास भी बहुत सारे लॉटरी सेंटर्स हैं, तो कैसे चलते हैं? तो लाइसेंस लेना पड़ता है किससे? स्टेट गवर्नमेंट से। है स्टेट गवर्नमेंट ने आपको लाइसेंस दिया, अप्रूवल दिया, तो ही आप ऑथोराइज लॉटरी सेंटर कहलाओगे और काम कर पाओगे, अदरवाइज नहीं। तो लाइसेंस मिलने से बस इतना हो जाता है कि वैसे तो वॉइड होता है, लेकिन आपको जेल वेल में नहीं डाला जाएगा क्योंकि आपके पास लाइसेंस है, एंड क्योंकि कमर्शियल रीजंस हैं। अभी अगर आप लॉटरी जीत गए एंड सामने लॉटरी सेंटर वाले ने आपको पैसा नहीं दिलवाया तो आप उसका नाम खराब कर दोगे, है ना। वो तो मेन धंधा लेके बैठा है ना, उसको लॉटरी का काम चलाना है। तो अगर कोई बंदा लॉटरी जीता है तो उसका काम है कि आपको पैसे दिलवाए, नहीं दिलवाता है तो आप केस वेस तो कर ही सकते हो उसके ऊपर, क्योंकि एक तरह का प्रॉमिस हुआ था एंड स्टेट गवर्नमेंट से परमिशन आई थी कि लॉटरी चला सकते हो, इसलिए आप केस कर सकते हो। और वो आपको पैसा देते हैं क्योंकि कमर्शियल रीजंस हैं, उनको अपना धंधा चलाना है। अगर नहीं देंगे तो आप बोलोगे इससे लॉटरी मत खरीदो, तो बेचारे का धंधा बंद हो जाएगा, ठीक है। तो लॉटरी, बैटिंग, गैम्बलिंग ये सब भी क्या होते हैं, तो आपके एक्शनेबल क्लेम होते हैं, मतलब आप जाके अपना पैसा रिकवर करने के लिए केस कर सकते हो।
क्लियर हुआ? तो वापस से goods means any kind of movable property, कोई भी चीज जो मूवेबल है गुड्स में आ जाएगी। गुड्स में से क्या क्या बाहर जाएगा? मनी पर जीएसटी नहीं है, सिक्योरिटीज पर जीएसटी नहीं है, बट इंक्लूड्स एक्शनेबल क्लेम, मतलब एक्शनेबल क्लेम पर जीएसटी है। इसका मतलब है कि एक्शनेबल क्लेम पर जीएसटी है। अभी कैसे लगता है? जैसे अपन बिल्स रिसीवेबल ले लेते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास बिल्स रिसीवेबल हैं समझिए दस हज़ार रुपये के। अब बिल्स रिसीवेबल सबको पता है ना, है ना। बिल्स रिसीवेबल मतलब जैसे फॉर एग्जांपल अपने को ना वैभव से पैसे लेने थे, फॉर एग्जांपल अपने को वैभव से पैसे लेने थे, तो वैभव ने क्या किया, वैभव ने एक डॉक्यूमेंट में लिख के दे दिया कि मैं आपको दस हज़ार रुपये पे करूंगा आफ्टर थ्री मंथ्स। ऐसा उसने मुझे लिख के दे दिया कि वो मुझे दस हज़ार रुपये देगा आफ्टर थ्री मंथ्स। तो लेकिन मुझे पैसे की बहुत सख्त ज़रूरत पड़ गई, तो मैं ये बिल्स रिसीवेबल लेके समझिए यहाँ पर है ना अमन के पास गया। फॉर एग्जाम्पल मैं ये पैसा बिल्स रिसीवेबल लेके अमन के पास गया, मैंने अमन को बोला कि यार मुझे दस हज़ार की बहुत ज़रूरत है, एक काम करो ये दस हज़ार रुपये आप ले लो, मतलब ये बिल्स रिसीवेबल रख लो और मुझे ना आप दस हज़ार रुपये दे दो। मैंने अमन को कहा कि जो बिल्स रिसीवेबल मेरे पास है ये आप रख लो और मुझे दस हज़ार रुपये दे दो, आप जाके वैभव से पैसा ले लेना। हमने अमन को कहा कि आप जाके वैभव से पैसा ले लेना। ट्रांजेक्शन समझ आया? वापस से बोलूं एक बार। तो मुझे वैभव से दस हज़ार लेने थे, वैभव ने एक चिट्ठी में लिख के दे दिया कि मैं आपको तीन महीने के बाद दस हज़ार दूंगा, और वो चिट्ठी is called as bills receivable, ठीक है। तो मैं, मेरे पास वो चिट्ठी आ गई, वो बिल्स रिसीवेबल आ गया जिसमें लिखा हुआ था कि वो वैभव मुझे दस हज़ार रुपये देगा, तीन महीने बाद देगा, लेकिन मुझे तो आज ज़रूरत पड़ गई पैसे की। तो मैं वैभव के पास गया, उसने बोला अभी पैसे नहीं है, तीन महीने बाद ही दूंगा। तो मैं अमन के पास गया और मैंने अमन को कहा कि मुझे दस हज़ार की बहुत ज़रूरत है, एक काम करो ये बिल आप रख लो अमन। मैंने अमन को कहा कि ये आप रख लो, मुझे दस हज़ार दे दो। तो अमन बोल रहा है मुझे पैसे कौन लौटाएगा, तो मैंने बोला वैभव लौटा देगा तीन महीने के बाद, चलेगा। तो अमन रेडी हो गया, लेकिन अमन ने बोला कि मैं आपको पूरे के पूरे दस हज़ार नहीं दूंगा, मैं आपको साढ़े नौ हज़ार ही दूंगा। भाई वो मुझे फैसिलिटी दे रहा है तो अपनी कमीशन खाएगा ना। जो पैसा मुझे तीन महीने बाद मिलने वाला था वो मुझे पैसा आज देने के लिए तैयार है, तो थोड़ा तो अपना प्रॉफिट कमाएगा। तो अमन क्या करेगा, मुझे नौ हज़ार पाँच सौ रुपये देगा और वैभव से जाके दस हज़ार लेके आएगा, तो अमन यहाँ पर पाँच सौ कमा लेगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया है, मैंने इस बिल्स रिसीवेबल को बेचा है।
ट्रांसफर किया ना मैंने, जो मेरे पास था मैंने किसी और को बेचा, ठीक है, और सामने वाले ने उसमें कितना कमाया, पाँच सौ रुपये कमाया उसने, तो पाँच सौ रुपये पर जीएसटी आएगा। उसका मतलब ये है एक्शनेबल क्लेम पर जीएसटी आएगा, मतलब जब ये डेटर्स वगैरह या बिल्स रिसीवेबल जब आप किसी को बेचते हो, मतलब मैंने उसको दिया तो उसने मुझसे खरीदा जरूर, लेकिन उसने कमीशन भी चार्ज किया, कितना, पाँच सौ रुपये किया ना, तो पाँच सौ रुपये पर जीएसटी उसको लगाना पड़ेगा as per the initial definition. आगे आपको समझेगा कि इन पर जीएसटी नहीं होता है, जीएसटी सिर्फ तीन चीजों पर होता है, lottery, betting, gambling. Actionable claim में सब आता है, डेटर्स भी आएगा, बिल्स रिसीवेबल भी आएगा, लेकिन जीएसटी सिर्फ तीन चीजों पर आता है, lottery, betting, gambling. Actionable claim में, उसके अलावा किसी में भी जीएसटी नहीं है। अब वो क्या है कि स्टेप बाय स्टेप होता है, इसलिए मैं वहीं पर डिस्कस करता हूँ। यहाँ पर बताओ तो बच्चे उसी के डाउट्स पूछना चालू कर देते हैं, सर लॉटरी क्या होता है, बैटिंग क्या होता है, उस पर कैसे आता है, ऐसा। तो अभी के लिए नॉलेज के लिए ध्यान रखना कि एक्शनेबल क्लेम गुड्स की डेफिनेशन में आता है, एंड एक्शनेबल क्लेम में तीन ही चीज़ों पर जीएसटी है, लॉटरी, बैटिंग, गैम्बलिंग। मतलब इट इज लाइक कि आप लॉटरी का टिकट खरीदो तो आपको अट्ठाईस परसेंट का जीएसटी देना पड़ता है, ठीक है। आप कसिनो में जाओ गोवा में, बैटिंग गैम्बलिंग करो, ठीक है, वहां पर आप समझो एंट्री फीस दस हज़ार दे रहे हो तो उस पर भी आपको जीएसटी देना पड़ता है, ऐसा। क्लियर है, समझ आया, हाँ या ना? तो हमने यहाँ पर क्या बोला कि we will include what, actionable claims को हम इंक्लूड करेंगे, और हम क्या करेंगे, एक्शनेबल क्लेम्स को इंक्लूड करेंगे। हैवी तो नहीं हो रहा है ना, हैवी तो नहीं हो रहा है ना, पक्का है ना, ओके। तो एक्शनेबल क्लेम्स को यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, एंड किस किस को इंक्लूड किया है, आपका ग्रोइंग क्रॉप्स है ना, ग्रास वगैरह वगैरह वगैरह, which are attached to और forming part of the land. Yes, नहीं, हाँ, पाँच सौ रुपये पर जीएसटी अलग से लगेगा। तो which are attached to और forming part of the land and which are to be severed under a contract of sale. Simple शब्दों में, जब तक चीजें जमीन से जुड़ी हुई है वो इमूवेबल है, लेकिन जब मैं उसको जमीन से निकाल के बेचूंगा वो मूवेबल है, ठीक है। जब तक चीजें जमीन से जुड़ी हुई है वो इमूवेबल है, उस पर मैं जीएसटी नहीं लगा पाऊंगा, लेकिन जैसे ही उसको मैं जमीन से निकाल के बेचूंगा उस पर मैं जीएसटी लगा सकता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास एक एग्रीकल्चर जमीन है, वहां पर फसल अभी उग रही है, पूरी ग्रोथ हुई नहीं है, बीच में मैंने क्या किया, उस जमीन को मैंने किसी और को बेच दिया, तो वहां पर जो भी फसल लगी थी, जो भी पेड़ पौधे लगे थे, मैंने एज इट इज बेच दिए, तो वो गुड्स नहीं है क्योंकि मैंने उसको जमीन से निकाला नहीं ना, करेक्ट है। लेकिन सपोज कि जमीन में यहाँ पर अगर आलू उग रहा था और मैंने सामने वाले को बोला कि भाई आलू निकाल के मैं आपको बेचूंगा, तो जमीन से अलग करके अगर मैं उसको बेचने वाला हूं तो फिर वो गुड्स की डेफिनेशन में आ जाएगा।
क्लियर हुआ? ठीक है, है ना। समझो गाजर वाजर उग रही है, जब तक जमीन में लगी है तब तक वो इमूवेबल है, लेकिन मैंने या तो उसको निकाल के बेचा या तो मैंने कॉन्ट्रैक्ट में लिख के दे दिया है कि दो महीने बाद जो फसल उगेगी मैं आपको निकाल के बेचूँगा, तो भी हम उसको क्या बोलेंगे? गुड्स बोलेंगे। ठीक है। सीवियर करने का मतलब क्या होता है? Which are to be severed under contract of sale. Sever करने का मतलब होता है निकालना, अलग करना, काटना, है ना। सीवियर का मतलब होता है काटना, मतलब जमीन से अलग करना। समझ आया, है ना? ओके, तो एक बार वापस से पूरी डेफिनेशन में आपको गो थ्रू करवाता हूं। तो हमने यहां पर क्या बोला, ध्यान से देखना। हमने कहा goods means any kind of movable property, किसी भी तरीके की मूवेबल प्रॉपर्टी अगर है तो वो गुड्स है। बट गुड्स की डेफिनेशन से क्या बाहर है? तो मनी एंड सिक्योरिटीज। गुड्स की डेफिनेशन से बाहर है मतलब उस पर जीएसटी नहीं आएगा, है ना। मनी पर जीएसटी नहीं आएगा, शेयर्स डिबेंचर्स पर भी जीएसटी नहीं आएगा। But includes what? Actionable claim, मतलब एक्शनेबल क्लेम पर जीएसटी आएगा क्या? तो यस आता है, लेकिन सिर्फ तीन ही चीजों पर आता है, lottery, betting, gambling. Actionable claim में आप चाहे तो लिख भी सकते हो साइड में, वैसे आपको इस चैप्टर में पांच दिन बाद आएगा ये वाला कॉन्सेप्ट, लॉटरी, बैटिंग, गैम्बलिंग। तो ये सिर्फ तीन चीजों पर जीएसटी आएगा, है ना। और किस पर आएगा? ग्रोइंग क्रॉप्स, बाकी एक्शनेबल क्लेम पर जीएसटी नहीं आता है, डेटर्स, बिल्स रिसीवेबल पर नहीं आता है, सिर्फ तीन चीजों पर आता है, लॉटरी, बैटिंग, गैम्बलिंग। और इसका जीएसटी का रेट भी 28% होता है, है ना। And includes what your growing crops, grass वगैरह वगैरह, which are attached to और forming part of the land. मतलब ग्रोइंग क्रॉप्स या ग्रास अभी तो जमीन से जुड़े हैं, but which are to be severed, जिसको निकाला जाता है under a contract of sale, है ना, जिसको हम निकाल के बेचने वाले हैं under a contract of sale. Yes, किसका डाउट है आपका? हाँ,
तो हमने अगर सर्च किया।
उस पर आगे आएगा मुद्दा, है ना। जो मैं सर्विसेज की डेफिनेशन पढ़ाऊंगा ना, उसमें मैं ज़मीन और बिल्डिंग की बात करूंगा। एक ब्रीफ दे देता हूँ, एक ब्रीफ दे देता हूँ, कल डिस्कस करेंगे। वैसे ज़मीन को बेचने पर जीएसटी आएगा क्या?
यस
ज़मीन को बेचने पर जीएसटी आएगा क्या?
यस सर आएगा आएगा।
ज़मीन गुड्स है कि सर्विसेज है? देखो एक बात ध्यान रखो, जीएसटी या तो गुड्स पर आएगा या तो सर्विसेज पर आएगा, अगर दोनों नहीं है तो जीएसटी नहीं आएगा। तो जमीन गुड्स है, जमीन मूवेबल है? नहीं। जमीन कोई सर्विस है? नहीं, तो जमीन पर जीएसटी नहीं आएगा। Point number one. Point number two, building. एक फ्लैट बिका है, एक बंगला बिका है, तो क्या बिल्डिंग्स पर जीएसटी आएगा? बिल्डिंग मूवेबल है क्या? चलो प्रेस्टीज पॉइंट लोनावाला लेके चलते हैं थोड़ा, है ना, दो महीने वहीं पर क्लासेस करेंगे, पूरा सेटअप लेके। तो बिल्डिंग मूवेबल है क्या? नहीं, तो आइडियली जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन अगर बिल्डिंग अंडर कंस्ट्रक्शन बिक गई तो जीएसटी आता है।
अगर बनी बनाई बिल्डिंग बेच रहे हो तो जीएसटी नहीं आता है, लेकिन बिल्डिंग अगर अंडर कंस्ट्रक्शन है तो फिर जीएसटी आता है। जैसे कहने का मतलब समझो कि सामने जमीन खाली है, एक बिल्डर ने प्रोजेक्ट चालू किया, उसने बोला कि मैं सौ फ्लैट यहाँ पर बना रहा हूँ, आप चाहे तो बुकिंग कर लो। तो आपने जाके बुकिंग कर ली, बुकिंग कर ली मतलब वो अंडर कंस्ट्रक्शन में ही बिक गया, अभी बना नहीं था ना, अभी कंस्ट्रक्ट हो रहा था, उसके बीच में ही बिक गया, तो जीएसटी आता है। क्यों आता है? क्योंकि सपोज एक फ्लैट बनने वाला था एक करोड़ का, हमने उसको एक लाख रुपए दिए और हमने बुकिंग कर ली, हमने बुकिंग कर ली, इसका मतलब है कि वो वाला फ्लैट बिल्डर हमारे लिए बना रहा है, है ना। अगर मेरी बुकिंग नहीं थी, अगर मेरी बुकिंग नहीं थी तो वो बिल्डर अपने लिए फ्लैट बना रहा था, फिर बाद में बेचता। लेकिन अगर मैंने उस बिल्डर को एक लाख रुपए जाके दे दिए, मतलब उसके बाद वो वाला फ्लैट मेरे लिए बन रहा है, तो वो मुझे सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, इसलिए जीएसटी आएगा। ठीक है, इसलिए अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग्स अगर बिक जाए तो उस पर जीएसटी आता है। अगर पूरी बन जाए, बन जाए मतलब एक कंप्लीशन सर्टिफिकेट आता है, अगर वो कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिलने के बाद आपने बिल्डिंग बेची है तो उस पर जीएसटी नहीं आता है। तो ये करेंगे अपन डिस्कस, है ना, क्योंकि इमूवेबल प्रॉपर्टी पर स्टैंप ड्यूटी भी आता है, सुना होगा आपने, रजिस्ट्री करवानी पड़ती है, तो वो तो आता ही आता है, किसी भी केस में आता है। मुद्दा बस होता है कि जीएसटी आएगा कि नहीं, तो जमीन पर नहीं आएगा, बिल्डिंग अगर अंडर कंस्ट्रक्शन रही तो आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। ठीक है, समझ आया? ठीक है, आ रहा है क्या टैक्स पढ़ने में मजा थोड़ा सा? करंट अफेयर से थोड़ा हटके लग रहा है क्या? तो मैं आपको वही कह रहा था, आपको समझेगा नहीं कि करंट अफेयर्स में क्या ही पढ़ाता हूँ, तो मजबूरी में पढ़ाता हूँ। ठीक है, चलिए भाई, तो आज के लिए पर रुकते हैं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। होपफुली जो है, है ना, काफ़ी आप ज्ञान लेके जा रहे हो, आपके चेहरे से ऐसा लग रहा है मुझे आज। तो इसको प्लीज़ रिवाइज करके आना ताकि कल हम सर्विसेज की डेफिनेशन पढ़ पाएँ और उसके बाद सप्लाई वगैरह से हम धीरे धीरे आगे बढ़ पाएँ। ठीक है, कल क्या है, सैटरडे ना? नहीं, कल फ्राइडे है। अच्छा चलो ठीक है, ओके, चलिए bye guys, thank you so much, शुक्रिया। है ना, ब्रेक ले लो आप, है ना, और आप जा सकते हो, ऐसे मेरे लिए रुकने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलिए, तो लाइक और कमेंट कर देना जो भी लाइव देख रहे हैं, अभी देखेंगे बाद में देखेंगे सब। ठीक है, बाय, शुक्रिया। कौशिक कल डिस्कस कर लेंगे वापस, शायरी कल सुनाता हूँ पक्का। ठीक है, बाय।